बुद्धी नतन रादे सुमिरो पवन कुमार बलबुद्धी विद्ध्या देवु मोही हरु कलेश विकार जय हनुमान ज्यान गुन सागर जय कपी सति हुलोक उजागर रामधूत तुलित बलधामा अंजनि पूत्र पवन सुतनामा महावीर विक्रम बजरंगी कुमति निवार सुमति के संगी कंचन बरन विराज सुबेशा कानन कुंडल कुंचित केशा हात बजर और धजा विराजे कांदे मुझ जने उसाजे संकर सुवन के सरिनन्दन तेज प्रताप महाजग वन्दन विद्यावान गुनियति चातुर राम काज करिवेको आतुर प्रभुचरित्र सुनिवेको रसिया राम लखन सीता मन बसिया सुक्स्मरूपधरि सियही दिखावा विकटरूपधरि लंक जरावा वीमरूपधरि असुर सहारे राम चंद्र के काज सवारे लाय सजीवन लखन जियाए श्री रगुबीरहर श्यूर लाए रगुपति किन्ही बहुत बढ़ाई तुममम प्रिय भरत समभाई सहस्र बदन तुम रोजस गावे असकैश्री पति कंठ लगावे सनकादिक ब्रह्मादि मुनीशा नारद सारद सैत अहीशा जमक बेर दिग पाल जहाते कभी को विद कई सके कहाते तुम उपकार सुग्री वही किन्हा राम मिलाए आज पज दिन्हा तुम्हरो मंत्र विभी शर्माना लंकेश्वर भै सब जग जाना जुग सहस्र जोजन पर बानों लीलो ताही मधुर फल जानों रहु मुद्री का मेली मुखमाई जल दिलांगी गए अचर जनाई दुर्गम काज जगत के जेते सुगमानों ग्रह तुम्हरे ते राम दुआरे तुम्हर रखवारे होतन आज्या बिन पैसारे सब सुख लहे तुम्हारी शर्ना तुम्हर अक्षक काभू को डर्ना आपन तेज समारो आपे थीनों लोक हांक ते कांपे भूत पिशाच निकट नहीं आवे महाभीर जब नाम सुनावे नासे रोग हरे सब पीरा जपत निरंतर हनुमत बीरा संकट से हनुमान चुडावे मन क्रम बचन ध्यान जोलावे सब पर राम तपस्वी राजा तिन के काज सकल तुम साजा और मनोरत जो कोई लावे सोई अमित जीवन फल पावे चारो जुग पर ताप तुम्हारा है परसिद जगत उजियारा साधु संत के तुम रखवारे असुर निकंदन राम दुलारे अश्ट सिदिन वनिदि के दाता असबर दीन जान की माता राम रसाय तुमरे पासा सदार और रखवपति के दासा तुमरे भजन राम को पावे जनम जनम के दुख विसरावे अंत काल रख बर पुर जाई जहां जनम हरिभक्त कहाई और देवता चितन धरई अनुमत से ये सर्वसुख करई संकट हरे मिटे सब पीरा जो सुमिरे हनुमत बल बीरा जय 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 हनुमान गुसाई कृपा करो गुरु देव किनाई जो सत बार पाठ कर कोई छूटे बंधि महा सुक होई जोय पड़ हनुमान चारिसा ओय सिद्धि साखी गोरी सा तुलसी दास सदारिचेरा कीजेनात रिदय महडेरा पवन तनय संकट हरन मंगल मूरति रूप राम रखन सीता सहिता रिदय वसो सुरभू पसियावत राम चंद्र प्रियहो रगु विर राम चंद्र प्रियहो अवन सुतहनु मान प्रियहो कुमापति महादेवत्रियो बुरु भैसा पसंतन प्रियो करियो स्अट्रशीर्षाक पुरुशत्, सहस्त्राक्षत्, सहस्त्रपात् सभूमृिम् विष्वतो् पुरुषये वेदं सर्वं यदभूतं यच्चभव्यं उतामृतत्व सेशानो यदन्नेनाति रोहति येतावादस्या महिमादो जायांचा पुरुचा पादोस्या विष्मा भूतानी त्रिपादस्या मृतंदिवी त्रिपादूर्द्वा उदेपुरुचा पादोस्या वावत्पुना ततो विष्म्यक्रामस्षणा नशने अभि तस्मात विराण जायत विराजो अदी पुरुचा सजादो अत्यरिच्चत पच्चा गूमी मतो पुरा यत पुरुषेन अभिषा देवा यग्नमतन्वत वसंतो अश्या सिदाज्यम् कृष्मा इत्मा स्चरत्दवितं यग्नम् वरिषी पुरुषं पुरुषं जातम अग्रता तेन देवा अयजंता साध्या रुषयस जए तस्मा ग्यग्ना सर्ववुतस सम्गृतं पुरुषदाज्यम् पशूंतां चक्रे वायव्या नारण्या ग्राम्या जए तस्मा ग्यग्ना सर्ववुतस् पुरुषं सामा इजग्नी रे चन्दाप्सी जग्नी रे तस्मात तस्मा ग्यग्नी रे तस्मात तस्मात जायता येके जो भय्यादता गाहों जग्नी रे दस्मात दस्मात जार्दा अजावया यत्पुरुशं यदादु पतिदाव्य कल्पयं मुखं की मस्यको वाहू का उरुपादाउच्यदे रामनोश्य मुकामाजि वाहू राजन्य पुरुटदस्य यदवेश्य पतव्यां शूत्रो अजायत संद्रमामनसो जातशक्षो सुर्यो अजायत मुकात दिंड्रम शागनिष्य प्रानाग्वायु राजायत नाभ्या आसितंतरिक्षं शिष्णो यो समवर्थत पत्व्यां भूमिदिश स्रोतात्ता लोकाः अकलपयं सब्ताश्यास्तन परिदयस्त्री सब्तसमिदा गृताः देवायत्यग्नम् तन्वाना अवदनन् पूरुषंपशुम् यग्नेन यग्नम् मायजन्त देवास्तानि कर्मानि प्रतमान्यास्तन् तेहनाकं महिमारस्त चंत यत्रपूर्वे साध्यासंति देवारियो सब्सक्राइब देवार्स्त यग्नम् कर दो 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 कर को दो कर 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 दो सबस्टों वो को दो तो दो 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 वी लाई चाहँ देन रहा है डिन्मेरी आओ ओर आओ में उन्मेरा आओर्जी में बी द्राव देव दूलाश देव दूलाश शेयाश आग purchasing आगि दूलाश देव दूलाश लूलाश प्रुप with तक और दूलाश दूलाश करुणा, करंथ, तंग, श्री राद, तंग, श्री राद, श्री राद, य तंग, श्री राद, श्री हान, श्री राम् ग्रदि राह, श्राद, श्री Light कर्या थेट। ओम जुवं मारुत तूर्य वेधं जितेंग्रिया बुद्धिमता वरिष्चा ओम जितेंग्रिया बुद्धिमता वेधं जितेंग्रिया बुद्धिमता वेधं श्राम प्रप्रप्र राम चंड्र भगवाद्ट राम चंड्र भगवाद्ट भगवान प्रियः वाल भगवान प्रियः सब्सक्राइब भगवान प्रियाब सब्सक्राइब भगवान प्रियाब नम्हा आती पत्ये सब्सक्राइब भगवान प्रियाब सब्सक्राइब भगवान प्रियाब सब्सक्राइब भगवान प्रियाब कर दो कर दो कर दो कर दो श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय राम जय राम जय राम ये राम, ये ये राम, ये ये राम ये राम, ये राम, ये राम, ये राम, ये राम, ये बार्गंद। खेते दाम खेते दाम कर दो राँ चे चे आँ श्री राम जे राम जे राम जे जे राम जे राम जे राम श्री राम जे राम श्री राम जे राम श्री राम जे राम श्री राम जे राम जे राम श्री राम जे राम जे राम श्री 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 राम जे राम सब्सक्राइब करते हैं जय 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 अनुमान बसान नुमान बसान नी टृपा करो बूरू देवति नाई मित्रिपाई देवति नाई की जै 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 अन्मान भुषाई की जै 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 कि अ एक उने हैं नोग amarम जन जन ऑल जी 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 कनुमान दुषाः कि जी जी जे क्वें सबस्टí जी जी जे sap upgrade pornography क्वें जी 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 जे टूः अमंगल आरी मोलिय पुझ्य पाद मुझ्य पुसिदाष्टी माराद्य प्रीय प्रीया अरी व्यापत सर पत्र समाना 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 आता हुआ है प्रेमा ते प्राव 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 ते जिवादी प्रेमा ते प्राव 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 आरी व्यार्व के लिए ठार्वा देख रार्व मावाद रिए उड़िया अन्देख स्वानुद्धा आर्वा नार्व फिर्टार्व के लिए तुछ गया हुआ। हरी व्यापक सरवत्र समाना हरी व्यापक सरवत्र समाना प्रेम तेप्रादत्र प्रेम तेप्रादत्र कर देँ होगी मैं जाना व्यापक सरवत्र माहं खाल थासर्वाट राड़ रयद राड़ा राड़ राड़ वां जार रहुत वां जार राड़ु करें भाल राड़ु था राड़ा । मैं जाँ सरवेत्र समा मुलिये अनुमांज माराज प्रिया बाप राम कथा के पांचवे दिन फिर एक बार भगवान श्रीजी बावा के चर्णों में मानसिक दंडवद करते हुए पूजने परंपरा को नमन करते हुए कथा में यत्र तत्र उपस्थीत सभी पुज्य गणों को प्रणाम करते हुए कथा में आये विद्वित क्षेत्र के आदरनी महानुभाव आप सभी मेरे शुरुता भाई बहन और सभी को व्यास पीट से मेरा प्रणाम राम चर्ट मानस यानि राम कथा में प्रेम के बारे में गोस्वामी जी क्या क्या दर्शन प्रदान करते हैं उसकी चर्चा भगवान शिनाज जी बाबा प्रेम स्वरूप है इसलिए इस प्रेम धाम में इस प्रेम यगन में हम उसी केंद्र बिंदू को पकड़ करके सत्संग कर रहे हैं हमारी चर्चा चल रही है कि प्रेम प्रगट हो जाएं तो परमात्मा प्रगट हो जाएं यह बिल्कुल साप सुथरा गणीत हैं दो और दो चार जैसी बात है इती सिद्ध बस्तु है हम आप से मिलकर बाते यह कर रहे हैं कि यह प्रेम किस रूप से प्रगट हो कल हमारी चर्चा हुई थी मानस के अधार पर कि जनक राज का प्रेम गुपत था पड़ा था लेकिन राम बिलोकत प्रगटेव सोई राम को देखकर जनक का प्रेम प्रगट हो गए राम भगवन्त है और भगवन्त को देखकर प्रेम प्रगट हो जाएं यह भी एक तरीत है कल इस संदर्भ में मैं आप से बात कर रहा था कि बगवन्त शिनाज जी की जाकी करते हैं द्वारिकादीश प्रभू की जाकी करते हैं एक लिंग जी बगवन्त की जाकी करें कहीं भी तो इस दर्शन से बले कितने समय तक वो कहना मुश्किल है लेकिन कुछ भाव का प्रगटी करन हो जाता है यदि इधर उधर देखना बंद करके केंदर को पकड़े तो प्रगवन शिनाज जी की जाकी में भीड कितनी हैं गग केंदर कितनी देर लगती हैं कब दर्शन होंगे कौन-कौन दर्शन में है आगे कौन है पीछे कौन है ये सब में रहे तो शायद कैंदर छुट जाता है लेकिन केवल कैंदर को दरश्टी में रखता कोई ठाकुर जी की जांकी करे तो मेरा तौन वह है प्रेम प्रगट होता है और बिना कुछ मुल्य चुकाएं केवल दर्शन मात्र से प्यार प्रगट होता हो तो इससे सरल मारक कौन हो सकता है करो दर्शन राजेश बैया का एक राजकाउशिक का एक शेर है उसने देखते ही मुझे दुआओं से भर दिया उसने देखते ही मुझे दुआओं से भर दिया मैंने तो अभी सजदा भी नहीं किया था मैंने तो नो प्रणाम किया न बंदगी की न सजदा की केवल दर्शन मात्र से मेरा काम बन गए तो मेरे भाई बहन एक विदा है भगवंत दर्शन से प्रेम प्रगट होता है फिर उसी प्रेम से भगवंत की प्राप्ति होती है भगवंत प्रगट हो जाते है स्वरूप के दर्शन करते करते बिलकुर प्रत्यक्ष प्राप्ति हो जाती है ऐसा ही अध्यात्मिक सुत्र है एक और सुत्र प्रेम प्रगट करने का और वो है किसी संत के दर्शन से प्रेम प्रगट होता है वहाँ भगवंत दर्शन और दूसरा है संत दर्शन मैं एक बात पुछनू आप सब को सुनाई देता है ना सबी जगर सुनाई देता है तो बोले जाओ ना क्या नहीं सुनाई देता है ना मेरा तो जो हो लेकिन लोगों तक बात पुछन के की ऐसे चार घंटे गुजरना बड़ा थी बड़ी मुश्किल है साथ कोई यहां बैठ कर बोले तो पता लगे गुजराती में एक बात कही जाती है चासमा बात ना खो चासमा बात यह कोई दी ब्यगून हो थाए चासमा बात ना चावल इदर ऐसे कई कुछ लेकिन आप सब सुन पा रहा है मेरा हेत वो आप तक पहुचना है कितने दूर दराज से आप आते हैं कितना कष्ट भोग कराते हैं बारिश की बुन्दा मुदी इतनी भीड इसमें आए जहां जगह मिले आप सरद्दा से बैठ जाते हैं मेरा मेरा मकसद है मैं आप तक पहुचू मेरे मेरे मिलबानी के दौरा और आप अपने मन से मेरे तक पहुचें वैसे में आप सबको स्थुन रूप में नहीं मिल पाऊं इतना समय भी नहीं है और ये मुश्कील है लेकिन कम से कम मेरी बात आप तक पहुचे और तुमारी मान सिक्टा तुमारी शर्दा और भाव भरी आत्मा व्यास्पिट तक पहुचे कम से कम ये सेतू हो इसलिए अब तो आप सुन रहे हैं तो मैं खुशी व्यक्त करता हूँ लेकिन बीच में यदि सुनना बुनना बंद हो जाए तो तुरंट आप बता दीजीगा ताकि कुछ फिर और उसको ठीक किया जाए ठीक है कल साइंकाल सांस्कूर्टिक कारिय करम जो था जिसमें मूलतह सुफियाना अंदाज के गायन की प्रस्तुती थी प्रसिद्ध गायक कैलास जी ने अपनी सहज तरल प्रस्तुती की हम सब ने आनंद किया हमारे यहां कोई अनुष्ठान होता है बाब सत्यनारायन की कथा करवाओ आप अपने गर में तो वहां भी का जाता है कि बैस सत्यनारायन की कथा हो जाए प्रसाद बांटो उत्सव मनाओ नुरुत्य गीत हमारे यहां नुरुत्यम्च गीतम तथा के सुत्र है गाओ जूमो यह तो कितनी बड़ी कथा है परसाइंकाल को हमारी आत्मा कभी नुरुत्य कर लेती हैं कभी शब्द कोई भी हो लेकिन उसमें से सात्विक अर्थ निकाल लेती हैं संगीत विद्या नृत्य विद्या कोई भी कला की हनुमान जी के समीफ एक इज्जत होती जाती रही है उसको भी हम एंजोई कर रहे है यहां तो नौदीन की कता है लेकिन कभी आप चित्रकुटधाम तलगाजरड आईए मैं आपको निमंत्रीद करता हूँ वहाँ हनुमान जी के हनुमान जयन्ती के अवसर प्रती वर्ष नृत्या शास्त्री संगीत और शास्त्री गायन उसकी हनुमान जी के जर्णों में यह जो स्वरूप पीछे बैठा है कोई भी आता है पकड़ा जाता है इस वरूप में उसके सामने उसके हम प्रस्तुती करवाते हैं बेटियां हनुमान जी के सामने इंगरती करती हैं पूरी दुनिया ने देखा है गीत प्रस्तुत किये जाते हैं संगीत प्रस्तुत किये जाते हैं और फिल्म जगत के स्रेष्ट कलावानों को हनुमान जी के प्रसाद के रूप में एवोर्ड भी दिया जाता है और उसी समय कोई फिल्म जगत की नर्त की यादर नहीं है नर्त की कोया तो वो भी वनुवान जी के सामने ठुमका भी लगा लेती है मर्यादा भंग नहीं होनी चाहिए बिबत सता ना आनी चाहिए बाकि नुट्य और गीत एक विद्याख है आपको पता हैं कि आप भगवान की एक आरती करते हैं वो नुरुत्य है आरती वस्तुतन नुरुत्य है संकिर्तन नुरुत्य है और हम तो दियहात में रहे हमने भी मंदिरों में हम वैश्णों साधू मार गी तो हम भी राम मंदिर की आरती बच्पन में किया करते थे जब बारी आती थी राम प्रिश्ण के मंदिरों में हम वैश्णों साधू आरती करते पुजारी के रूप में शिव मंदिरों तो अतीत गोसाईं साधू पुजा आरती करते तो मैं तो इससे गुजरा हूँ अपने कभी सोचा है कि भगवान के सामने संध्या आरती, प्रातख आरती अथ्वातो मद्यान आरती जिस मंदिर की जो रीती हो तुम अकेले आरती नहीं करते हो, उसी समय तुमारे साथ पंच महा बूत आरती करते हैं यह नियम हैं हम देखते हैं नहीं यार हम किसी भी घटना पर अपनी द्रश्टी डालते हैं मैं मदन वहिया को बोल रहा था कि मैं यह सफेद कुर्टा और सफेद दोती पहनता हूँ यह सफेद हैं ना तुमेरा कुर्टा सफेद हैं ना लेकिन आप मेरे पर लाल रंग वाले काज की टॉर्ट फैको तो आपको मेरे सफेद वस्तर लाल दीखेंगे इसमें मेरा दोश नहीं है तुमारी टॉर्ट का दोश है मेरे यह सफेद वस्तर पर आप हरी लाइट ठेंकोगे तो मैं क्या करूँ आपको हरा दिखेगा और आपका भी दोश नहीं क्योंकि आपका काच हरा है तो सब के मैं कोई मुर्दी का जिक्र नहीं करता लेकिन मेरा आनुभव है कि भारत के मंदिरों में रही बहुत प्राचीन और बहुत आस्था से भरी मुर्दियों में भी मैं जब देखता हूँ तो मेरी आँखों में परम वैश्नवी और सात्विक बाव होता है और मैं तीन ऐसे तांत्रिकों को जानता हूँ वो मुझे अकसर कहते हैं कि इस तिर्थमें ये तिर्थमें वो तिर्थमें जो ठ्ख्यकोर जी का स्वरूप है वो तांत्रिक है जिसकी जो द्रश्टी वो कहता है ये जो मुद्रा है तंत्र की मुद्रा है ऐसे साथकड़न मेरा तंत्र में कोई प्रवेश नहीं तंत्र के प्रति मेरी कोई रूची नहीं लेकिन एक वो भी एक पड़ाव है जहां से लोग इश्वर के और जाते जिसकी जो रूची वो कभी हमारे द्वार का देश सवराश्ट के द्वार का देश उस मुर्ति को देखकर भी मेरे साथ जब सत्संग के तोर पर बात होती रही तो कहते बापू कि द्वार का देश की जो मुर्ति है उसमें तंत्र की भावना गुत्थी हुई है मुझे नहीं दिखता मेरा अपना नजरिया है उसको यह देखता उसको भी मैं अनादर न करूँ तो मेरे भाई बेहन कोई वो नहों लेकिन अंदृत्यम चगीतम तथा यह सभी विद्या की प्रस्तुती आखिर किसी व्यक्ति के चरणों में नहीं है श्रिनाज जी के धरवार में अनुमान जी के चरणों में यह प्रस्तुती है हम वो अनुमान जहिंती का कुछ सालों से लाईव टेलिकाष्ट करवाते हैं यह पूरी दुनिया देखें यह अनुमान ब्रह्मचारी है और कोई बेन बेटिया उनके सामने नाचती है तो ब्रह्मचारी राजी होता है तुम गुरुहस्त क्यों चिलाते हो तुमें क्या तकलिप है एक किसी ने आलोचना की इसलिए मैं नहीं बोल रहा हूँ मेरे दिहाती लोग आफिरे आदमी तक कोई ब्रह्म पैदा नहों हो जाए मुझे वहना तक जाना हमारे गुजराती में एक गजल है हमारे सूरत के बगत नाजुक मिजाज के कवी हुए है गनी दही वाला उसकी बड़ी प्रसिद्ध कजल है गुजराती की नधरा सुधी नगगन सुधी नहीं उन्नती ना पत उन्नी सुधी शायर कहता है नहीं नीचे जाना है न उपर जाना है न पतन प्राप्त करना है न उन्नत होना है तो किसी ने पुछा कि आपकी चाह क्या है न धरा सुधी न गगन नहीं उनती ना पतन सुधी बस आपने तो जवू हतु फकत एक मेकनान मन सुधी दिवसो जुदाई ना जाय छे एक जशे जरूर मिलन सुधी दिवसो जुदाई ना जाय इतना बड़ा दिव्या आयोजन आखिर क्यों हैं हम एक दूसरे के मन तक पहुँचे शरीर से तो सब को बहुत मिल लिए हाथ मिला लिए गले लग जाते हैं लोग सिर पर हाथ रख देते कैसे भी मिले हैं लेकिन इस संग क्यों है आद्मी का मन एक दूसरे आद्मी के मन तक पहुँचे शरीर न रहे आत्मा तो बहुत मूची बात हैं हमारी वकात नहीं लेकिन कम से कम बुद्ध का मध्यम मारग मानवी मानवी तक पहुँचे एक दूसरे कवी हमारे सुर्थ के ही अनिल अनिल इसका नाम अनिल जो तकलुस है हजी एक मान भी पासे न थी एक मान भी पहुँचे हो अनिल मैं सांबलू उचे क्यारती बंदाई से रस्त हो किटला समयती रास्ता बन रहा है लकिन एक आदमी आदमी तक नहीं ये भगबत कथा आदमी और आदमी तक पहुचानी की एक विधा है कितनी शांती से कितनी प्रसंह लगा से कितनी शरद्धा लेकर आप मैंरे रात गो जब यहां से जाता हूं कार्यक्रम के बाद तो पूरी नगरी बाहर होती है ये मदन को अच्छा लगाने के लिए आप आएँ है आप यहाँ अच्छा भोजन मिलते हैं इसलिए आएँ है भोजन तो अपने अपने गर में अपनी रुची केनुसर अमरुत के रूप में हम आये हैं एक दूसरे को एक दूसरे तक पहुचाने के लिए एक विवेक निर्मित करने के लिए मुझे पत्रकार भाई लोग पूरते है बापू एक असा हो जाएगी फिर मैंने कहा मैं तो बीज बोता हूँ फिर बादल जाने वसंद्रा जाने मुझे क्या लेना देना बीज बो दिया यह हम सब क्यों कर रहे न किसी को पैसा चाहिए मैं कहीं भी जाता हूँ पोथि लेकर जाता हूँ, पोथि लेकर लौटा तो किसी से एक पैसा नहीं लेता न मुझे प्रतिष्ठा चाहिए कि मुझे प्रतिष्ठा का अनुभव हुआ है कि टैक्स कितना चुकाना पड़ता है हर प्रतिष्ठा बहुत आदमी को तपस्या करने के मजबूर करती है और न कोई पद चाहिए और एक भी पैसा नहीं चाहिए कृपा ऐसी होती है कि जब कहीं कुछ काम करवाना होता है कि यहां यह करना है तो पंद्रह मिनिट में काम हो जाता है पंद्रह मिनिट से सोलह मिनिट नहीं हुई है मेरे जिवन में मैंने जब भी चाहा कि यह हो है यह हो यह कर लो कि संकेत मैंने कर दिया हो सो लख भी मिनिट नहीं होती है साथ और काम छोटा बड़ा नहीं होता भावनास छोटी बड़ी होती है मैं किसी से एक पैसा नहीं लेकिन मुझे कहीं किसी अनिवार्य रूपेंड कहीं पहुँचना है किसी कारण वश और हेतू तो इसमें लोकमंगल का होता और मैंने कभी भी कह दिया कि भाईया जरायो सो लख मिनिटे मेरे पास चार्टर फ्लाइट होती है मैं आप से ये निविदन कर रहा हूं मेरे भाई बेन कि न पैसाथ किसी को चाहिए न प्रतिष्ठा चाहिए न पज चाहिए मदन भेया को अच्छा न लगे उसको भी क्या चाहिए उसको तो लूटाना है एक किस के लिए हो रहा है श्रिनाज जी का मनोरत पूरा हो रहा है मेरे निविदन को याद करना मैंने इसी कथा से बोलना शुरू किया है ये निविदन कि अभी तक मेरे मनोरत परमात्मा पूरा करता था और इस कथा से परमात्मा का मनोरत मुरारी बापूपूर का पूरा कर रहा है इसको एहंकार मत समझें इसको ठाकुर जी की कृपा की महिमा समझे कोई न कोई निमीत बन जाता है सहाग उसको हकारात्मक दृष्टी से हम देखे तो कितना आनन्द आएगा कितना आनन्द कल एक लाग पचपन हजार लोग के आसपास करीब बोजन किये पांच जणाने जमाड़ी तो जुओ बोजन के समय आदमी आते हैं बोजन करने के लिए तो भी आदमी बड़ा चाला कहे जब वो बेचारा एक गंटा बैठकर जाने लगे तब पुछते हैं आप कुछ लेंगे अब तेरी जान लेंगे अब जाने का बक्त हुआ तो पुछ रहा है इश्रिनात बगवान की कृपा कर सकते हाथ तो उसने उपर उठा रखा है हम सब की लाठियां है मैं बहुत खुछ हूँ कालने अक बंध मुठी फूलशी खुली गई हूँ मने वहची नहोच आज धोके धोक माँ तो बाप यहां जो कथा होने वाली थी ना तो मुझे किसी ने में दो चार दिन पहले जब निकल तो बहुत यह तीसरी कथा श्रिनात जी बगवान के दरबार में है तो बार-बार लोग सुनने आएंगे अब लाइव टेली कास्ट होता है गर-गर में टीवी है लोग आएंगे सुनने के लिए यह ने का तू फिकर क्यों करता है और इस पूछने वाले को मैं दावत दूँ अभी चार दिन बाकी है आप आओ और आप नाम देंगे कि मैंने पूछा बुद्धिमान आदमी का प्रश्ण है तो मैं आपको आदर के साथ मंज पर बुलाओंगा और कहूंगा कि आँख हो तो जो ही ले यार मेरे दादा गुरु देव की और मेरे अन्मान जी की किरिपा है कि मेरी कथा में करीब करीब यार कभी अभीमान ना आ जाए इसलिए बगवान कसोटी भी बीच में कर लेते लेकिन मेरा अनुभव इतनी सालों का जितना बड़ा पंडाल बनाओ इतना ठाकोर जिबर देता है यह नियम है इससे बड़ा बनाओ तो इतना हो जाएगा छोटा बनाओ तो इतना हो जाएगा यह नियम है कभी-कभी बीच में ऐसा हो भी जाता है क्यांकि व्यक्ति को एहमकार ना आ जाए ये जरूरी भी है कि मन डाल मन डाल बहु मूटो इन अर्दों खाली हुए तमने खबर नो हुए हुए थी जो तो कि पाच्छल कागडा उड़े वाकि करीब करीब पुश्पक विमान के बारे में आप ऐसा का जाता कि उसमें जितने लोग बैठे इतना बड़ा होता था दस बैठे तो दस जैसे होता पचास बैठे तो इतना होता ऐसा भगवान की कथा में ऐसा मेरा अनुभव अभी पिंकी कहा गया पिंकी मुझे कह रहा था कि बापू आप जापान की कथा कर रहे थे तो कुछ दिल्ली वाले लोग कुछ विशेश लोग एक कहा कर पूछते थे कि दिल्ली में बापू को कौन सुने रहे जापान में बापू को कौन सुनेंगे कौन सुनने आएंगे मैंने कहा कि तुने क्या जवाब दिया मैंने जवाब तो कुछ नहीं लेकिन मैंने कहा तु पहले मुझे पूछ लेता तो मैं जवाब तुमें दे देता हूँ तुम उसको दे देता हूँ मैंने कहा कोई ऐसा प्रश्ण न पूछे तो कहना कि वहां कौन सुनेगे मुरारी बापू को मुरारी बापू सुनेगा और तुम सुनो न सुनो क्या ठिकाना यार मैं सुनता हूँ त्रिभोवन दास बापू दादा जो मेरे सदगुरु भगवान मेरा सबकुछ उसका आश्रीत मुरारी बापू कथा कर रहा है और प्रभुदास बापू और सावीत्री मा का बेटा मुरारी बापू कथा सुन रहा है उस मेरे निवेदन को याद रखिएगा अमरित्म और त्रिभवन दादा का आक्ष्रीत उनके चरणों से मिली विद्या बांट रहा हूँ उसका शिष्य कहो पोता कहो जो कहो वो मुरारी बापु कथा कह रहा है और प्रभुदास बापु और सावित्री मा का बेटा मुरारी बापु सुन रहा है नेकिन यहां कुछ कम सुनाई देता है मौज करो यार हुमारे गुजराती में वैश्णव परंपरा का एक पद है मैं गाओं फिर आप भी गाएगा प्लीज एव लभगुन गावाने गावा वल्ल भगुन गावाने गावा वल्ल भगुन गावाने गावा वल्ल भगुन गावाने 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 गावने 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 गा आवा अवसे लेघरआ यहा लेख सैंगर आवाल्ब। झावाने गावगाये आवाने गावाने गावगावार आवाल्ब। गावाने गावाद अबढ़ को बावादी गावाद अन आवसर फिर नई आवे आवाद आवाद आवसर फिर नई आवे आवाद तो बाप मैं आखीर में बैठे व्यक्ति तक पहुच पाऊंगा और तुम्हारा मन मेरी व्यास पिट तक पहुच जाए और इनसान और इनसान के बीच में सेतु बन जाए इसलिए तो ये भगवत कथा है तो मैं खुशी व्यक्त करता हूं कि साइंकाल प्रभु के चरणों में बिद बिद कला और विद्या की प्रस्तुति होती है इसको हकारात्मत दुरुष्टी से देखिएगा प्लीज हम तो करते ही रहते हैं हिन्मान जी के सामने सब होता ही रहते है लोग जूंते हैं हाँ बिबस्ता ना आये मरियादा भंग नहो भारत की सब्गता को कहीं वो न लगे वो जरूँ ध्यान में लेकर सब कारिये चलाये जाते हैं तो आप तो कितनी तादात में कथा में आ रहे हैं बड़ी खुश है यह आप जहां बैटे हैं वहाँ से पता ही नहीं लगता यहां आकर देखो तो पता लगे कि काठिया वड़ी भाशा में को तो केवी फसल पाकी से फसल पत चुटी है से नहीं न मेरा काम किया है बीज बोया है बादल जाने बसंदरा जाने यहां से देखो और देखो और यह कुछ समझ में ना आये अठ्वा तो लाड़ स्पिकर की कुछ वो जो जमताने किसी कारण इसलिए आप थोड़े वो होते हैं लेकिन मेरा तो सानुका अनुभव है कि लाखों लोग हों और मैं बोलते बोलते एक मिनिट व्यास पीट से यदि चुप हो जाओं दादा जैर माता जी लावू दादो कितनी शांती हैं आप में एप परिचाई है मानो इस पंडाल में कोई बैठा ही नहीं इस शिनाज जी भगवान की कृपा है आनंद कर लो लूट लो मज़ा तो हमारी चर्चा है भगवन्त के दर्शन से प्रेम प्रगड़ता है आज एक सुत्र आगे किसी संत के दर्शन से प्रेम प्रगड़ता है इसलिए हमारे यहां कहा संत मिलन को जाईए तजी इर्शा प्रगवन्त किसी सादू के पास जाना किसी सादू का दर्शन करना आदमी में प्रेम प्रगड़ता है मैंने दिखा है कि कैसे कैसे खयाल रखने वाले लोग भी किसी बुद्ध पुरुष के पास जाते हैं उसकी एक जलक पाते हैं दस मिनिट में उसके वीचारों में परिवर्तना जाता है प्रेम प्रगड़ता है नफरत की जगह प्यार ले ले दे इसलिए तुलसिदाज जी ने रामचरित मानस में लिखा है कि जगत में दरीदृता के समान कोई दुख नहीं और संत के मिलन के समान कोई सुख नहीं हमारे साहितिकारों ने भी गाया आए तात मिले पूनी मात मिले सुख नवाद मिले दूबती दूख आने राज मिले घजवाज मिले सब साज मिले मानवांचित इलोग मिले पर लोग मिले भीधी लोग मिले भाई कुठ मेगा सुन्दर वाई मिले सब ही सुख संग समाया दुर्लग भाई सुन्दर और मिले सबही सुकसा तो नाही दारी द्रसम दुख जैदमाई पगवान जगत गुरु आदी शंकराचारिय प्रभु ने विवेक चुडामने नाम का एक बहुत प्यारा ग्रंथ लिखा उसमें वो लिखते हैं कि दुनिया में तीन बस्तु दुरलब है एक मनुष्य शरीर मिलना दूसरा मनुष्य शरीर प्राप्त होने के बाद मुमुक्षु भाव प्रगट होना मुक्ति की भावना प्रगट निजता प्राप्त करने की ख्वाईश एक दुसरी दुरलब चीज और तीसरा मिले हुए मानुष जीवन में किसी साधू पुरुष का संग हो जाए ये प्रेम को प्रगट करने कृपालु भगवान श्रीमद राग चंद्र वावनियां मुर्वी के पास गांधी जी जिसको गुरु मानते थे कई मार्गदर्श कगांधी के जीवन में रहे अरस्कीन टॉल्स्टोई श्रीमद राज चंद्र कई पुराचंद्र अक्सर कहा करते थे ए पुराण पुरुष तू मुझे न मिल तो कोई चिंता नहीं और कुछ मुझे नहीं चाहिए लेकिन तू जिसको प्यार करता हो ऐसा कोई साधू से मेरी बेट करवा देना ताकि मेरा उद्दार हो जाए संत मिलन समसुख जगना ही तो आज के सुत्र में प्रेम प्रगट करने की एक रीद एक उपाई एक विधी एक साधन संत दर्शन है साधू की संगत पाई पाई रे जिसने साधू की संगत पाई अरे धन धन उस की कमाई पाई रे जिसने साधू की संगत पाई किसी साधू पूरुष के दर्शन से प्रेम प्रगट आपके अनुभव महीं है कि तमारा मननों मानयल कोई साधू मली जाए और तमें है नहीं सामें जै नाम एक वखाद जोईलो यहां तो आंखो बिन नितित्वा मनती संत दर्शन से प्रेम प्रगट होता है अब आप तो नहीं पूछेंगे श्रद्धा से सुनते जा रहें लेकिन मैं अपनी और से निकाल रहा हूं कि शायद बविश में आपके मन में ये प्रश्ण उठे कि बापू आपने कहा कि संत के दर्शन से प्रेम प्रगट होता है तो कम से कम ये भी बता देते कि संत कहे किसको संत की परिभाशा क्या है राम कथा तो कहती है कि संत के लक्षा शेश और सरस्वती भी नहीं कह सकते स्वयम भगवान भी नहीं कह सकते जान ही राम नसकही बखानी बरत को राम जानते हैं लेकिन बरत जैसे संत को राम बया नहीं कर सकते तो एक्वीस भी सदी में जिस जमाने में हम जी रहे हैं इसमें संत की परिभाशा क्या किसको संत कहे कोई धोती पहन ले कुर्टा पहन ले मेरी तरह राम नामी रख ले माला रख ले तिलक कर ले पुझा पाठ कर ले कथा कहे प्रवचन करे यगन करे इसादग के लक्षन है अवस्य लेकिन क्या संतत्व इतने में समा जाता है कोई इस परंपरा में है कोई संपरदाय में है तो क्या उसको इस सब घटना है उसके संतत्व की पहचान है क्या संत के कुछ सारव भूम लक्षन और मेरे युवान भाई बहन खास करके ये बहुत 21 सदी का सगून है कि युवानी कथा में आ रही युवान लोग आ रहे ये बड़ी अच्छी निशानी मैं आप से बात कर रहा हूं युवानों को और बुड़े बुजर्ग आये हों कुछ गर के युवान लड़के लड़की ना आयू तो ये बुजर्ग घर जाकर अपने युवान बेहन बेटियों को बताएं कि बापू ने संत की परिभाशा ये की थी ताकि वो भी कहीं गुमराह न हो कौन संग चंद लक्षन मैं आपके सामने पेश करना चाहतू एक ऐसे संत के दर्शन से प्रेम प्रक्टिगा और ये पहला लक्षन संत का कुछ एक है एक दो मिनिट हरी नाम का अश्रे करें फिर मैं आगे बढ़ो राम कृष्ना हरी और आम कृष्ना हरी जै जै राम कृष्ना हरी रामकृष्णाहरी, रामकृष्णाहरी, रामकृष्णाहरी बो सथ्या प्रेम करूना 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 जए जए राम टृष्णारी, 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 राम टृष् आप आप जाप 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 राम प्रिष्णारी, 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 राम प् रामकृष्नारी, रामकृष्नारी, रामकृष्नारी. सत्य प्रेम करुणा, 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 सत्य प्रेम करूना सत्य प्रेम करूना वल्लब विठल गिरिदारी यमनाजी की बलिहारी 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 सत्य विठल गिरिदारी यमनाजी की बलिहारी विल्लब विठल गिरिदारी यमनाजी की बलिहारी हारी बोल, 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 हारी बो आखे, आखे, अखिंगेुग है, तो. बाप संत दर्शन से प्रेम प्रगत होता है तो हम संत को कैसे पहचाने इसके सरल कौन से कुछ सुत्र है जिस से हम उसको ठीक से पहचान सके और कभी दोखे में न रहे पहला सुत्र शांतम जो व्यक्ति किसी भी परिस्थिती में निरंतर शांत रहता है ये साधू का पहला लक्षन कोई भी परिस्थिती अमारी गंगा सती गुजराती में बोली है मेरूरे डगे पन जेना मनडा न डगे मरने भांगी पड़े ब्रमान शांत रहे उसमें दो बात है सहज शांत रहना और कुछ योजना बना करके शांत होने का दंब करना कई लोग सहज शांत होते हैं इनका आकार ही शांत होता है एक श्लोकम विश्व भगवान के बारे में बुलते रहते हैं शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गदन सत्रुषं मेगवर्णं शुभांगं लक्ष्मे कांतं कमलनयनं योगि भिर्णं वन्दे विश्णु भवभयहरं सर्वलो कैता जिसका आकार ही शांत होता है जिसका होना ही एक प्रकार की शांती है और एक जो अपने आपको शांत बनाने की दामभिक कोशिश करता आप कहें कि हम कैसे पहचाने कि उसकी शांती दामभिक है कि सहज है पहचान हो जाएगी चोटी सी बात ज्यान में ले जिसको हम शांत देखते हैं वो शांत सहज है कि कुछ नाटक है जिसके पास जाने के बाद लोटते हुए तुम में भी शांती का अनुभव हो तो समझना वो साधू शांत है जिसके पास हम गए हैं और वो बनावटी शांत होकर बैटा है हमारे यहां विनोध में कहा जाता है ना कि एक भाई ने दिक्षा ली साधू बन गया अरद्वार में जाकर के बस सब क्रिया करम किया और गुरुजी ने छोटा सा नाम रखा शांती नाथ 12 साल तक हिमाले की कंद्रा में तपस्या की 12 साल के बाद जिस भूमी का या आदमी दिक्षा लेता है उसको 12 साल के बाद आने की छूट हमारी साधू परंपरा में दी गई है कि 12 साल के योग के बाद वो अपने वतन में कुछ समय के लिए आ सकते है मेरे दादा जी तो आये ही नहीं विष्णु देवानन की और ये फलोदी फलोदी राजस्थान का है ना फलोदी ये कैसी जगा है कि यहां मेरे जो दादा जी रिशिकेश के महा मंडलेश्वर विष्णु देवानन कितने चातर मास की ये राजस्तान की भूमी परूसा महा परूसा बारह साल के बाद सादू को छुट मिलती है कि यदि आपको अपने वतन में कई एक चक्कर लगानी है तो जा सकते हैं बारह साल पहले ने अठवाड़िया माँ पाच हो आवे ही बारह साल के बाद शांती नात्पदार है उसके लिए उत्सव बना भोजन की वो सब वो हुई उसका जो बचपन का प्राइमरी स्कूल में उनके साथ शांत्या नहीं हारे जब भणयों तो बचपन में तो उसको लोग शांत्या शांत्या कहता थे शांत्या उसका मित्र देख रहा है कि अरे वो शांतिनात जो था वो इसको पहचान नहीं पाया लेकिन ये तो पहचान गए कि हमें आरे भणता थे और मारा लखवाना कांकरा खाई जातो तो शांत्या श्लेट पर लिखने के कांकरे बच्चे खाते वाह क्या शांति है लेकिन उसको मजाक सुजी की परिक्षा भी करे थोड़ा वो पहचान भी नहीं पाया थोड़ा उसने एक मरकट टोपी पहन ली कुछ ऐसा ऐसा कुछ बेश कर लिया कि शांतिनात बाप उसको पहचान न सके प्रणाम बाबाजी इसमें दौनों मुद्रा होती है यह मुद्रा अशिरवाद एक मुद्रा है तुमारा हाथ है से उठ जाए और कोई तस्वीर में चप जाए बात हो लेकिन योजना बना कर ऐसे फोटो मत खींच वाना आमरा का तारो अशिरवाद तूल है काई जाए उने जा मैं काई छेया नहीं क्यों आपी शाब आप फोटो लें तो में वेचता नहीं भाई शाब क्या शांती है भगवन आपका गुरुजी के द्वारा देया गया नाम क्या है शांती नाथ सुना ही नहीं दिया आपका नाम शांती नाथ भगवन माप करिएगा या तो आप जड़ा दीरे से बोल रहे है या तो मेरे कान में कोई तकलिफ है माप करिएगा आपका पावन नाम शांती नाथ सारे सुरू परूपलियों भगवन माप करना है और में आपको परेशान कर रहा हूं लेकिन आपका नाम शांती नाथ पिर पुझा क्या शांती नाथ शांती नाथ शांती नाथ अखीर में गुष्से में बुला रहे क्या बार बार कुट्टा है मुझे लोग शांती नाथ कहते कहा कि हूँ तुमारे यारे बनतो तो शांती बापू ये बनाई हुई शांती है सहज शांती हमारे यहां कहा जाता है शांती पमाड़े तेने संत कहीं सहाब बगीते में से कोई निकलता है तो कहना नहीं पड़ता कि मैं बाग में गुजर कर आया क्योंकि फूलों की खुश्बू उनके कपड़े में कुछ न कुछ आ ही जाती है वैसे कोई साधू से मिलकर लोड़ता है तो शांती का प्रसाद लेकर लेड़ता है संत का पहला लक्षन शां युवान भाय बेनों के लिए मेरे आखीरी देहाती व्यक्ति के लिए कि कोई शास्त्रों और कोई इसकी ब्याक्षा नहीं बिलकुल करीब पड़े ऐसी ब्याक्षा आप भी समझ ले कि कहीं दोखा न हो पहला सुत्रशाद जिसके दर्शन से प्रेम प्रगट हो जाएं एसे संथ का मेरी समझ में दूसरा लक्षन है कुलीनता वाँश की खांदानी कुल की कुलीनता इस सादु का वैसे मैं कोई कुल को एक महत्र देना नहीं चाहता हूं क्योंकि ये भी एक वो हो जाएगा लेकिन कुल काम करता है कि स्कूल में तुमारा जनम हुआ है उसकी कुछ बाते तुम में जिन्स में भी आती है अरे रोग जिन्स में आता है माँ बाप का बाप जादा का रोग डायबिटिस चला आता है तो बच्चे में भी आ जाता है तो अच्छे लक्षन तो बहुत प्रभाव के साथ आता है संक वो हैं जिसमें कुलीनता हो आदमी का अच्छापन आदमी का बुरापन के दो कारण होते हैं एक तो उनका कूल और दूसरा इनका संग उनकी सौबत उसकी कंपनी यह उनके संसकार और कुछ संसकार के दो कारण बनते हैं एक तो कूल तमंडा नहीं इस बनी घटना में राजस्तान की मेरे भाई बेन आपको बताऊं सवराश्ट्र में एक अमरेली गाम है डिस्ट्रिक है अमरेली अप मौवा से राजकोट जाए तो बीच में पढ़ता बाई रोर अमरेली के पास एक छोटा सा गाम नाम का नाम शायद में बुल रहा हूँ और वहां एक रामजी मंदीर बना मुझे लोग निमंतरित करने आए कि बापू हमारे यहां रामजी मंदीर बना उसका उद्गाटन है और उस संदर्भ में हमने एक वक्ता की राम कथा नव दिन की रखी है हमारी सब की इच्छा है कि आप एक गंटे के लिए आए राम कथा में और हमें आनंद होगा छोट ऐसे गाउं की मांग थी मैंने का ठीक है आऊँगा मुझे लेने आए तब इन लोगों ने जो मुझे बात बताई है मुझे बड़ी प्यारी लगी आपको भी भाएगे कहा कि बापु उमने गाउं लोगों ने एक जाहर प्लोट था उसमें राम मंदीर बनाने का निर्णाई किया गाउं का चंदा सब ने दिया और मंदीर बन गया लेकिन बापु पीछे थोड़ी जमीन कम थी हमें 10-15 फूट मंदीर के पीछे थोड़ी जमीन चाहिए थी ताकि दिवार बने तो थोड़ी जगह चारों हो लेकिन मंदीर के बिल्कुल पीछे एक गरीब किसान का पांच विगे का खेत था तुब मुझे बता रहा है मैं इस गाउं में गया हूँ तो बापो हम सब गए उसके सान के पास कि वही तेरी जमीन सट के है मंदीर के और पांच विगा से तु 10-15 फूट तेरी अनुकुलता के अनुसार मंदीर को दे दे जो बाजार भाव हो वो किम्मत हम आपको देंगे क्योंकि तुम गरीब हो हम को ऐसे लेना नहीं चाहते हैं बगवान की क्रिपा है अच्छा फंडी कठा हुआ है सुन्दर मंदीर बना तुम भी पुरा दाम लो पांच विगा जमीन वाला एक गरीब खेलूद उसने कहा रामजी मंदीर के लिए जमीन चाहिए तो गाउं को जितनी चाहिए नाप कर ले लो पैसा नहीं लूगा ये है कुलिनता ये है खांदानी कोई एक वर्ग में हो ऐसी कोई शर्त नहीं है कभी दूर दरा जॉपड़े में बैठे हुए में भी खांदानी की खुश्बुआ दी पैसा नहीं लोग भी के नहीं नहीं भी तुग गरीब है वह याँ एक मौसम में जो बोता है पाता है बाकि तुम पती पतनी दौनों मजदूरी करते हो बच्चे को पालते हो उड़ी ऐसे नहीं पैसा तो लेना थोड़ा कम लेना लेकिन लेना पड़े बोले बाद में छोड़ो तुम जमीन ले लो पंद्र फूट नाप करके रामजी मंदिर के पीछे जमीन दे दी गए बोले कब दिवार बनानी है बोले बनाओ मैंने दे दी अब निव बनाए शाब बनी गटना है ऐसा हुआ पाया खो दिया साताथ फूट पायो खो दियो निव तो एक त्रामबा का घड़ा निकला और गाओं के लोग इकठे हुए हैं मजदूरों ने का कि भी ये गड़ा निकला है कहीं हमारे पर इलजाम न लगे आप सब आकर ले लो क्या है तो ये गड़ा निकला है उसको साप सुख करके खूल नहीं रहा था खूला तो उसमें चांदी के कुछ सिक्के निकले गाओं वालों ने किसान को बुलाए कि अभी दस्तावेज नहीं हुआ है जमीन अभी भी तेरी है और तेरी जमीन से चांदी के सिक्के वाला चरू निकला है ये तेरी मालिकी की बस तो तू ले जा तूने जमीन दी है लेकिन ये चरू तू ले जा उसने कहा मेरे भाग का हो तो पचास साल से जमीन मेरे पांस, मैं कहीं बार खोदी मुझे ना मिलता, यह तो ठाकुर जी की संपदा है कहीं बार अमने खोदा है, लेकिन मेरे भाग का होता तो मुझे मिलता यह तो देवदरव्य है, सलाम करू इस खेडूट को, तेरी खान दानी को तेरे माबाप को अर गाम समझा रहे भाया तुए तू दाम कम ले रहा है गरीब है और ये तीरा साथ बोले नहीं मेरा मेरा होता तो मुझे मिल जादा मुझे क्यों नहीं मिला मन्दीर को जमीन दी तब निकला इसका मतलब ये राम की संपदा है बापू उसने मंदीर को दे दिया इतने में हम वो गाओं पहुंच गए तो मैंने कहा कि भई तुम्हारा नयाराम जी मंदीर कथा कारंब हो रहा है ठापुर जी की मुर्ती भी बहुत सुन्दर लेकिन राम के दर्शन करूँ इस से पहले मुझे उस किसान के दर्शन करवा मैं पहले उनके घर गया इस खेरुट से मिलना कुलीन का किसी एक समाज की बपोती नहीं है जागीर नहीं है और जहां ये कुलीन का है अब आप तुम नहीं प्रशन पूछेंगे लेकिन मैं उठा रहा हूं कि रावन का कूल बहुत उत्तम था लेकिन इस आजबी न ऐसा काम क्यूं किया उपजय जद पी पुलत्ष कूल कूल सब्द है पावन अमल अनूप तीन विशेशर रावन का जे मूल कूल पवित्र निर्मल और उपमा से रही ऐसा पुलत्ष कूल में रावन यदि आप गये तो फिर उसकी खांदानी कहां गई जीनी नजर रामायन ने जो तो खबर पड़ से के रावन की खांदानी कहां कहां निकली जानकी का अपहरण करने के लिए गया ये आद्वी कौन मजबूरी थी इस पर कि जानकी को मन से प्रणाम करे कौन मजबूरी थी लेकिन मानस में लिखा है मन महुचारन बंदी सुखपा सिता को वहां उसकी पुलत्ष कुल की कुलीनता का एक किरन प्रगट होगा अच्छे या बूरे संसकार हमारी कुलीनता की दैन होती है और उसके बाद उसके बाद हमारा संग कैसा होता है उसके मताबिक संसकार की वो बाद भलो भलाई पे लखही दोस्वामी जी कहते है लखही निचाई नीच सुधा सराही अमरता गरल सराही मीच भलो भलाई पे लखही जिसके दर्शन से प्रेम प्रगट हो ऐसे संत का मेरी व्यासपीट के आधार पर दूसरा सुत्र है कुली नता हमारे सवराष्ट में वो कहते हैं ने भक्त बीज पल्टे नहीं जुग जाई अनंत उंच नीच कुल अवतरे पुन आखिर संत नो संत दुनिया की दरश्टी से कैसा भी कुल दिखाई दे लेकिन जो उनकी धरोगर है जो उनकी बुनियाद है दबी हुई खानदानी निकलती ही है और जेना मूड मा कुल ना संसकार नोई गम्मे तेटला अगल वधी जाई ना इस शब्द मारा ती नहों अपराई यह वेडा है ना कोई दी जाई ने यह जाती है ना है ना नकरा देखाई जाई गम्मे तेटलो मुटी मुचाई क्यों नहों अन्य बेलकुल गरीब हो लेकिन खानदानी कभी दीखती है इस साधु का लक्षा तीसरा लक्षा आश्रमी निष्ठा जिसमें हो ब्रह्मचरी आश्रम में हो गुरुस्था आश्रम में हो वानप्रस्था आश्रम में हो सन्यास में हो लेकिन आश्रम की जिसमें निष्ठा हो जिस आश्रम में वो है उसी आश्रम की इज्जत बढ़ाता हूँ वो संत है अथ्मा तो मैं यूँ कहूं और सरल करने के लिए जिसका जीवन ही हमको चलता फिरता आश्रम लगे वो चले तो लगे आश्रम जा रहा है चलता फिरता एक आश्रम लगे ये साधु का लक्षर वसिम बरेलिवी साहब का एक शेर है शायद उसी का ये वो जहां भी जाएगा रोशनी फैलाएगा क्योंकि चरागों को अपना कोई मका नहीं होता दिया कहीं भी ले जाओ वहां प्रकाश करेगा क्योंकि दिये को कोई अपना मकान नहीं होता कि यहां ही प्रकाश ले चलता फिरती रोशनी जंगम प्रकाश साधु कहीं भी जाएगा यदि हमारे पास आँख हैं और वो साधु है तो लगेगा कि एक तीरत चल रहा है एक तीरत चल रहा है मैं प्रार्थना करूँ आपको ऐसा साधु भी ले कोई ऐसा संध तुमारे गर बिना बुलाए आजाई ने अपनी मौश से तब समझना कि हमारे गर हरिदवार आया है आज हमारे गर प्रयाग आया है आज हमारे गर गंगोत्री आई है आज हमारे गर जनमोत्री आवी है आज हमारे गर चार शकल तीरत हमारा साधूने चरन हमारे यहां गया जाता है गंगा जनुना रेवा गंगा जनुना रेवा आनंद मंगलकर आवती अरे गुरु संतनि सेवा आनंद मंगलकर आवती अरे गुरु संतनि सेवा कहे प्रितम येने उडखो ये ना है कहे प्रितम येने उडखो ये ना है अरिनाजन अरिजेवाद अरिनाजन अरिजेवाद मंगल करुँपाद अरि गुरुम् संतनि शेवाद मंगल करुपाद चलता पेड़ता तीरत चला जाता इलक्षन मुझे बहुत प्री लग वहाँ से बुद्ध भाई जी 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 वाव तन्यवाद बुद्ध भाई मरो क्यों रेका तो नो तो मैंने के बेव मिनिट नाच वाजोने मदर ने कौन बेव मिनिट तो स्ट हूँ खूट थी थी कहा तहा है ठेक है और मनुड़त पूरा भी किया ठेक्ट नो आप्रट आट नो डेक्ट बहुँ लेयर मांदेश इने सुंकी दूए में हाँ भी नहीं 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 भूली गयो सुंकी अरी नाजन हरी जेवा आनन्द मंगल गरूँ भारती मुझे विदेश में एक परिवार ने पूछा था बापू कि हम अमेरिका के जिस राज्य में रहते हैं वहां तुलसी नहीं होती है तुलसी का पौधा जमता नहीं सुक जाता है इच्छा है कि तुलसी का क्यारा हम रखे मैंने का तुलसी करित रामाइन गर में रख दे कभी न मुर जाए ऐसा तुलसी का क्यारा है मानस रख दे तुलसी का क्यारा है मानस को रख कर तुम आरती करो तुलसी की आरती है तुलसी का जमता जमता है अजय ने उडखाय धाने का घे प्रितमु तुम्हारा हरी जाजन हरी जेवारा हरी नाजन हरी जेवारा आनंद मंगल करूं मारती हरी नाजन से आनंद मंगल करूं मारती हरी गुरु संत से आनंद मंगल करूं मारती संत चलता फिरता तिरत है जिस सादु के लक्षन की मैं चर्चा कर रहा हूं ऐसा कोई मिल जाए मेरे भाई बैर और वो बिना बुलाए तुम्हारे घर आ जाए तो समझना पित्रों के पुन्य पक गए है एक दूसरा लक्षन मैं बताओ उसके पेटा इसकी शाखाए ब्रांचीज है एक तो बिना बुलाए कोई संत घर आ जाए दूसरा वो आकर ये कह सामने से एक रोटी सबजी बना दो मुझे बिक्षा लेनी है तब समझना कि तुम्हारे गर वाईकुन ठूत रहा है वाईकुन ठूत रहा है और उसके बाद एक तीसरी शाखाए बोजन करने के बाद एक बस तु याद रखना कोई साधू जब किसी गुरुस्तके गर बोजन करता है तो अन नहीं खाता गुरुस्तके परिवार के खानडान के पाप को खा जाता है क्योंकि पाप करते हैं कई लोग पचास सकते हैं केवल साधू लोग वो उसको खा लेता है एक तो साधू का आना परम उपलबदी दूसरा साधू सामने से कहे कि मुझे रूटी खिला दो लोग ये बनाओ वो सामने से कहे ये चीज बनाओ ये बनाओ तब समझना कि और तीसरा उसके बाद कोई व्यस्त साधू तूमें ये कहे कि अब मुझे दो गंटे आपके यहां आराम करना है तब समझना कि आज हमारे घर क्या नहीं साधू आश्रमी हो चलता फिरता आश्रम साधू पर दबाओ मत डालना कि खाओ याद तुम्हारी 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 पात्रता होती है तो कोई ने कोई आदमी सामे थी मांगी नखाश है साधू ये नियम है संत्र आये पावु नखाश है आज मोरे भाग जागे संत्र आये पावु नखाश है संत्र आये पावु नखाश है आश्रमी जिसका जीवन हो रिसादवी चलता फिरत जो जग जंगम तीरत राजू जिसको गुस्वाने जिके मुदमंगल माय संत्र समाजू जो जग जंगम तीरत राजू मुदमंगल माय संत्र समाजू जो जग जंगम तीरत राजू पहला लक्षन शांत हो दूसरा लक्षन कुलीन हो तीसरा लक्षन जिसका जीवन आश्रमी हो चोथा लक्षन ध्यान निश्ठ हो काम सब के साथ करेगा बोलेगा सब के साथ मिलेगा सब को लेकिन माला में कितने मन के होते हैं लेकिन सुत्र के वले एक ही होता है साथू वो है किसी को पता न लगे ऐसे सब को लगे कि ये मिरा है मिरा है लेकिन उसका अंतरंग सुत्र ध्यान बना रहता है ध्यान में स्कलन नहीं होता एस साथू उसको ध्यान करना नहीं पड़ता वो स्वयम ध्यान हो जाता है ध्यानम मूलं गुरोर मुर्दी पूजाम मूलं मूलं मुक्षम मूलं गुरोर कृपा ध्यान निश्टा है वो अकिला बैटा है चुप चाप तभी ही मत समझना कि ये ध्यान में है प्लीज वो तुमारे से बात चित करता हो तो भी चुक मत करना उनका ध्यान का सुत्र चालू है उसका सुमिरन का सुत्र चालू बहुत कठी है हमारे गामडा ना खेतरों महां कुवो है इन कोस चालतो है इक कोस चालू रहे और कुंडी मां घोड़ों पाने पिदा करे ये भी जो गृत्ति आवी जा रहे किचूड किचूड चालू रहे ज्यान बंबना बड़ा बड़ा कठी है ज्यान निष्ठा जिसकी परिपक्व हो उसको साधु समझ नहीं कोई भी गटना और परिस्थिती उसको बेध्यान नहीं कर सकती गिरा नहीं सकती आगे बढ़े सुवेश जिसका वेश जिसका पहर वेश साधा और सात्विक हो ये संत का लग्स जरूर किसी का रजोगोनी वेश हो तो मैं अनादर नहीं कर सकता कई राजसी साधु भी हमारे यहां हुए है कि बड़े ठाठ माठ में जीते सौना चांदी हार रुद्राक्ष के बड़े बड़े मन के चांदियों में वो किया है सौने में बनाया है ऐसे ऐसी यह भी हो सकता है उसका उसकी आलोचना नहीं लेकिन इसमें उसकी साधुता नहीं है ऐसा निर्णे करना ठिक नहीं है बिना जाने लेकिन यह वेश का भी कुछ प्रबाव है कि देखते ही आदमे को लगे कि जरा रजोगुन देखता है सात्विक्ता नहीं है मैं याद करूँ कि रामदेव पिर की भूमी है राजस्थान लाल बापा को निरंजन भाई जहत्पुर्मा बने लिगटने गिन्नारी बापु मैं भारती बापु लाल बापा पहलाल भाई सतिश भाई अमरदाची बापु अबदी प्रोड़ी शब्द तो न कहवाई पड़ी हम गुमते थे इस साब मुझे बहुत आनदे हम गाड़ी में गुमते थे कोई ख्षण भी और कोई बात नहीं होती थी केवल सत्संग होता थी तो वहाँ अमर महंदर भाई का वो जो फाम नहीं कुटिया बने थी कथा के समय वहाँ तो बापु जरा लाल बापा तो तो यह वो माला और यह शिल्की कभी हरे रंका कभी पिंक कलर के और यह सब बड़े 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 मौज में रहने वाले बापु थी हाँ काट मार्स अनद मेरे और उसकी व्योस्ता भी है इस यह काजू किसमिस यह बदू हरे हरे अलतू हर प्रकार की सुविदा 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 मुझे कह बापु यह सब उतारना है यह सब निकाल दो है हिँ आप खादी की दोती दो तो खादी पहन लेनी है किर में तो उसने खादी ही पहने एक तुलसी की छोटी शे माला रखती सायह दुरुदराक्षय की सहाब बड़े-बड़े मन्के सहाब बड़े-बड़ा सब उतार दिया और सीधे साधे सफेध वस्तर और तुलसी की माला हाथ में शाहिद बैरका रखते थे बिलकुल वो इसका मतलब कि राजसी वेश में उसकी कोई सात्विक्ता नहीं थी ऐसा नहीं लेकिन बापु को लगा कि ये वेश भी क्यों जो दूसरों को सोचने पर मजबूर करें क्यों नहीं और फिर बिलकुल ऐसे ही चले विर गंगाजल पीते थे गंगाजल में याद करों सुवेश प्रभाव शाली वेश नहों रामायन में साधू का एक परीचा ही लिखा थे कि ये कुबेश साधू सनमानू जिमी जग जामवंत हरू जामवंत रहनमान जी ने कौन से ऐसे वेश पहना था कि साधूता देखे लेकिन कुबेश में कुबेश में साधूता प्रगट हुई थे सिधा साधा वेश साधू का एक परीचा है सुवेश हो सात्विक वेश हो दुसरों पर प्रभाव डालने की कोई चेश्टा नहों सहसिधा साधा सात्विकता से भरी हो फिर में एक बार कोई कोई उसका अन्य था अर्तनले कोई यदि ऐसे ठाट मार्श से कोई साधू संध जीते हो तो इसकी आलोचना नहीं है वो उनकी रीत है हम कैसे समझे क्यों निर्णे करे कि ऐसा ऐसा कभी जल्दी निर्णे मत करना है वो वो इनकी बात है लेकिन जन साधारन लोग के रदय में श्रद्धा का उदय हो जन साधारन के दिल में भी एक साधूता की महग पहुंचे ऐसा स्वाभाविक जिसका सुवेश हो दोनों है यह जो कलाकार होते हैं उसमें भी कहीं कलाकर बिल्कुल सिधसा दिवेश में होते हैं और कहीं कलाकर एकदम एकदम बहुत ठाटमाट इसमें ठाटमाट में रहें उसकी अलोचना नहीं है वो उनकी मौज है अपड़ो प्राणियों चेक सुधी केटली वीटी ओपहरत हो प्राणलाल ब्यास है मैंने कालनी बहु याद आगे प्राण बहाईन मैंने बाप जी कहता है बाप जी क्यों डालता है बोले नहीं बाप जी और कई भाई बेहनों में मैं देखता हूँ तुस सिदा इसके इसमें उपर का देख करके निर्णा ही मत करना हूँ उसका भाव क्या है वो देखना सब की अपनी कोई ठाट माट से जीए तो क्या चिंता क्या है लेकिन जन्साधारण के दिल में शर्द्धा का दीप बुज न जाएं इसलिए संत के एक लक्षन में सुवेश माना गया आगे का लक्षन जिसके आँख का दर्शन करें तो लाख खोच बिन करो तो भी कही वासना नजर ना आए भरपूर उपासना नजर आए वो साधू आँख सबसे बड़ी पहचान है साधुता की हम और आप किसी महान व्यक्ति की अंतरंग यात्रा उनकी आँखों के द्वारा कर सकते यह खिड़किया है जहां से प्रवेश होता आँखों के निर्मलता साधु का लक्षन है सुनेत्र सुनयन इस संत का लक्षन अखिरी लक्षन संत के लक्षन तो अनंत है बाप लेकिन 21 सदी में हम और आप किसी बुद्ध पुरुष को किसी सद्गुरु को किसी संत जन को पहचान सके आसानी से इसलिए मैं कुछ बाते आपके सामने रख रहा है अखिरी लक्षन जरूरत से ज़्यादा जो बोले ना वो साधूर जरूरत से ज़्यादा ना एक शब्द से काम हो तो दो न बोले एक वाक्षे से पूरा हो तो दूसरा वाक्षे ना और बोलने की बात आए तो जरा भी कंजुसी न करें पूरा बरस जाए माउन जिसका स्वभाव हो वो साधू है मुखरता उसका कभी कभी कर्तव्य बन जाता है स्वभाव ने साधू का लक्षन है माउन चुप रहना दिल्ली के शायर शरफजी का शेर है हजारों आपतों से वो बचे रहते हैं ऐसा कुछ शेरे में भूल गाЫ लेकिन बहुत सी आपतों से वो आदमी बच जाता है जो सुनते हैं ज्यादा और कम बोलते हैं जो ज्यादा सुनते हैं और कम बोलते हैं, वो कहीं आफतों से बच जाते हैं, बोल-बोल के बहुत बिगड़ता है, और गणी वकद बैपांच जना बेटा हुई है, मैं एक मान से वो आवे, कि आपड़ो वारो ना आवे, बद्धा विशय उपाड़, एक एक, हरे एक विशय कारेकरम हम बोलने लगे तो बोलते हैं, कोई प्रवचन करें, कोई गाएं, कोई प्रस्तूत करें, कोई साहित्य करें, तब तो बोलना ही चाहिए, तब कंजूसी कलाकार के लिए युग्य नहीं है, अपने आपको पुरा उडेल देना चाहिए समात को, लेकिन उसके बाद पिर माउन, इस सादू का लक्षन है, बगवान शंक्राचारी की परंपरा में, दक्षिनेश्वर की उपासना में, गुरु कायम माउन रहता है, और शिश्य के संशयों को दूर कर देता है, तो मेरे भाई बेन, इन कुछ लक्षन जिससे मैं सादू की परक्ष कर सकता हूँ, मेरे ये परक्षने के अंदाज है, कि इन कुछ लक्षनों से संथ का परिचय और पहचान होती हैं, और ऐसा संथ जो मिल जाएं, तो ऐसे संथ के दर्शन से प्रेम प्रगट होगा, और प् प्रेम से प्रमात्मा प्रगट होगा, ये शीव वाक्य है, जिसके आधार पर ये कथा चल रही है, प्रेमात्य प्रगट होगी मैं जाना, प्रेमात्य प्रगट होगी मैं जाना, अग जाग मैं जाना, रही तक बिरागी क्वें जाना, शीर बिर्गट होगी रही है, जर्रड़ा प्रेमात्य प्रगट होगी मैं जाना, प्रेमात्य प्रगट होगी मैं जाना, यह लिखादी प्रेमत प्राभू प्रगट रही प्राभू प्रगट रही प्राभू तो प्रेम से प्रवात्मा प्रगट होता है शिव वाक्या लेकिन यह प्रेम कैसे प्रगट हो इसकी कुछ विधाएं राम राम चरत मानस के आधार पर हम खोज रहें एक और विधा मानस से बहुत सरल इस से भी सरल इस संथ के तो मैंने इतने लक्षन दिखाएं इस कसोटी से जो विक्ति पार हो जाएं उसको साधु कहें लेकिन आगे का जो लक्षन है यह तो और सरल है साथ बिलकुल सरल यूं कहो बिलकुल बगवान के चरित्रों को बगवान की कथा को सुनकर रिदई में रखना और जब जब वो रदई में उचलेंगे सुनी हुई बाते वो एक विदी है प्रेम प्रगट होने के आप पांचवा दिन कथा सुन रहे हैं नवे दिन कथा पूरी हो जाएगी रामचरित्र सुन रहे हैं शास्त्र रामचरित्र केंद्र में है उसी की कथा सुन रहे हैं और ये कथा से कभी आप अकेले खेत में बैटे हैं पैड के नीचे बैटे हैं और ये सुने हुई ये चरितर जो तुम में नौ दिन में भरने की एक विनम्र वो की गई वो आप अकेले बैटे हैं शान्ती से और फिर वो सुनी बाते तुमारे दिल में जो भूबरने लगए कभी प्रयोग करना सुनी हुई बाते जिसको वेदान्त मनन कहते है तो जो जो सुना वो उसी मात्रा में जब राम चरितर याद आने लगेगा उसी समय तुलसी कहते है प्रैम प्रगट होने के दो लक्षां भी बता दिये कि तुम्हारा शरीर पुल्कीत होने लगेगा सुनी हुई बाते याद करते करते और कोई ऐसी मर्म बात तुमने सुनी हो वो जब उभरेगी उसी समय आँख नम हो जाएगी आँख बीगी हो जाएगी कि मेरे सद्गुरू ने ऐसा कहा था उसने ऐसी कथा सुनाई थी वो जब तुम में स्थापीत की मैं प्रार्थना करू यह यह व्यास पीट पर मेरी पोथी है यह व्यास पीट है और में पोथी यहां रखता हूँ साथ में लाता हूँ नव दिन रखता हूँ फिर साथ में लिए चल लौट जाता हूँ फिर मेरी जो ठाकुर सेवा रोज की है उसके सामने रोज रख देता हूँ उसकी रोज पूजा करता हूँ इसका रोज वस्तर बदलता हूँ रोज थोड़ा इसमें से पाठ करता हूँ यह अनुलेइन पाच ओ कबाटमा मुखी नथी देता हूँ आँ मारो स्वास छे मैं उसको बहुत जतन करता हूँ बहुत जतन तबला वातक अपने तबले का जतन न करें तो उसकी कला को कलंक लगता है हर्मोनियम वाला अपनी हर्मोनियम वो न करें तो उसके संगीत के साधन रोते हैं सितार हो बेंजा हो कोई अपने अपने इंस्ट्रुमेंट अपने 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 एक अराधना करने के साधन है गुलाम अली उस दिन नहीं कह रहे था बापो मेरे आर्मोनियम के बिना आनन नहीं आएगा मेरा अर्मोनियम मेरी इस्ट मुर्दि मेरा इस्ट है ये मैं चाहता हूँ कि कभी आपका दिल व्यास पेठ हो जाए और मेरी पोथी की बाते में तुमारे दिल में रख दो ये पूरी कथा तुमारे दिल में उतर जाए फिर तुमारा दिल चलता फिरता व्यास पेठ और राम कथा कि पोथी तुमारे दिल में है और तुम कभी अकेले बैठे हो और जब ये कथा रखी गई है दिल में उसमें से कोई सुत्र कोई विचार कोई याद आए और तभी समझना कि प्रेम प्रगट करने की एक विदह है और प्रेम प्रगट हुआ कि नहीं उसके फिर वहाँ दो लक्षन है पुलकित भाव रॉमांच रॉंक टे खड़े हो जाए आख क्या हुआ वो पल थी और इस अनुवधि के बाद आपको फिर ये अनुवधि जब निरंतर होने लगेगी तो फिर इस पल के बीना कही आनंद नहीं आएगा ये रोज पल खोजी जाएगा पंजाबी में गाते हैं वो मास्टर सलिम गा रहा था है सानु जैनना आवे सानु एक पल जैनना आवे सजना तेरे बिना सजना तेरे बिना सजना तेरे माँ सारा कलियां जी नहीं लगे सजना तेरे माँ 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 सजना तेर मिना सजना तेर मिना सजना तेर मिना ऐसे जब हमारे दिल में पोथी प्रस्थापी तो पोथी में भगवान की कत्वा कोई गरंथ के रूप में लेकिन उसका उसके जो विचार है जो हमारे दिल में आज़ा मेन तो कभी अपने आप उबरेंगे मेरा तवण लगव हे कि मैं शास्त्री संगीत सुनता हूं सुगम शंगीत सुनता हूं संतवानि सुनता हूं सुफियाना संगीत सुनता हूँ कभी कोई फिल्म गीत गाले तो वो भी इतने आदर से सुन लेता हूँ परहेज क्यों गीत में कच्रा नहीं है तुमन में कच्रा है पर फिर सुनी होई बात चार-पात दिन के बाद फिर वो गुनगुना हट पैदा होती है अंदर वो ट्यून वो तराज वो लाई ये फिर उबरती है ऐसे कभी रामचरित की बातें आपके दिल में उबरें तो एक विदी है प्रेम प्रगट होने की ऐसा मानस में लिखा है इसलिए मैं उसको प्रेम प्रगट की विदी में रख रहा है अरही ये राम चरीत आई ये आए अरही ये राम चरीत सम आई ये प्रेमार पूलाक लोग जन जल प्रेमार पूलाक लोग जन जल आए हर ही ये रामु चरीत सब आए हर ही ये रामु चरीत सब आए है आए हर एए हर ही ये रामु चरीत सब आए है माना से राका पाई सुसामाय सिवासन पाका आई सुसामाय सिवासन पाका अरही ये राम चरीत सम आये कि अरही ये राम कि अरही ये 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 राम आए, प्रेम पुलाती लोग चनत, आए, प्रेम पुलाती लोग चनत, भगवान शंकर को जब रामकथा के बारे में पूछा गया तो भगवान के रिदय में जो खुद ने रचकर रामकथा रखी थी कभी भुसुंद रिशे से सुनकर जो रधई में रखी थी कभी कुमबज रिशे से सुनकर जो रधई में रखी थी कभी सती के वियोग में गुमते गुमते कई लोगों से कथा सुनी थी ये सब कथा उसने अपने रदे में रखी थी वो निकली हरही राम चरित सब आएं वो जब निकली तो गुस्वामी जी कहते हैं शंकर में प्रेम प्रगट होने लगा और इस प्रेम का प्रमान दो दिखा दिया पुलकीत भाव जगा शिव के शरीर में एक बिलग ढंग का वो पुलकावली भाव प्रगट हुआ और गुस्वामी जी कहते हैं अभी गाया नहीं कुछ कहा नहीं लेकिन नेत्र में आंसुआ थे लुपने कौन कलकत्ता के शास्त्री गए रासित खान मुझे एक बार बता रहे थे बापू कभी कभी मेरा जो घराना है और मैं जिसका शागिर्द हूँ इस गुरू की गाई एक कोई चीज उसी की दून में जब मुझे याद आने लगती है तब बापू मेरी आँखे बहरा दे हर रही हर चीज राम चरीत है एक अच्छा भजन गाओ बापा और आप अपनी परंपरा में कहां से भजन आया उसी व्यक्ति की याद आ जाए तब वो भजन तुमारी आँखे बर्द वहां प्रेम प्रिकट होता है मैं प्रार्थना करूँ किसी भी छेत्रे में मूल पूरुश को मत भूलना ये ख़दान है कई गाईकों के ये नुभव है उसका मुर्शिद उसको याद आते है कि क्या करिपा हुए ये सब राम चरीते हैं मेरी दुर्श्टि में कि ये चुपाईया श्लोक ही राम कता नहीं है जो बोले सो हरीक था तुम जो शुद दिर्दई से बोलो वो सब हरीक था अरे देहात में गाया गया शुद दिर्दई से दो व्यक्ति को मिलन के प्रसंग पर गाया एक लगनगीत भी राम कता है मुझे कोई आपती नहीं है और लगनगीत में हम गाते हैं सिता ने तोरण राम पदा रहा बात तो वही है जो बोले सो मेरे लिए शायरी भी राम कता है काबे का एहतराम भी मेरी नजर में है काबे का एहतराम भी मेरी नजर में है अब किसको सीर जुकाओं तुझे देखने के बाद किदर काबा है किदर तु है अब मैं निर्णई नहीं कर रहा हूं शायर कहता है कि मैं किसको सीर जुकाओं कैसे सुकून पाओं तुझे देखने के बाद अब क्या गजल सुनाओं तुम्हें देखने के बाद सब पंक्तिया भगवत कथा है भगवत कथा को तुमारी फ्रेम में मत मढ़लो आपने राम कथा के बारे में क्या मूल सुत्र क्या है चरितम रगुना थस्या शतकों की प्रविस्तरम भगवान राम की कथा सौ करोड स्लोक में है हरी अनन्त हरी कथा अनन्त अरामा यन सतकोटी महलिय महेश जीव जानी हरी कथा ही हरी एक पक्षी गाता है मेरी दुरस्टी में हरी कथा गाता है कोई गाली बोले कोई गाली बोले तो समझना राम कथा हो रही है अब आपको अगरा पड़ेगा कि ये सब क्या मामला है कोई गाली बोले हाँ रावन कभी कभी राम को गाली बोलता है सब है राम कथा में बिलक मत करो जो बोले इस वहरी कथा गाली बोलनी नहीं चाहिए फिर आप शुरू कर दे किसी को गाली ही दे और को बाप उनका था इराम का था है सुनो यह ऐसा प्रया है गलत मेसेज मत ले जाओ लेकिन यदि कोई स्वभाव से गाली बोल गया तो फिर नाराज होने की क्या जरू है मेरा नाम राजू यह गराना अनाम यह ना गरानूस है मैंने कल भी कहा कि लोग तुम्हें गाली दे तो समझना वो खुद का परीचर ही दे रहा है उसका भी अच्छा अर्थ नहीं कर दो मेरा नाम राजू गराना अनाम बेहती है गंगा मेरा नाम बेहती है तो उसने डफली अच्छी बजाई थे तबलाबाद के जिए थे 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 अपड़े जूई दफली के मबागी तबलू के मबागी हो क्या सूर बराबर पकिड़न क्या थुड़ू कि बद्ध्यू पाशू सर्वांग नहीं नहीं चेतना है बहुत अच्छा काम कर रहे है मेरी दृष्टि को इसको और इसको होसला बढ़ेगा साहब राम कथा के आश्रे में बैठकर गाने से होसला बढ़ेगा बजाने नहीं है मुझे मदन के बाप आपके नाम को कोई कुछ कह जाए उसका मुझे डर लगता है मैना का छोड़ भाई मेरे नाम को मुझे क्या लेना देना है बोले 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 सो निहाल को साथ स्री अकार अब अब बढ़ेशी तो आप पंचावन विरस निकले कथा मा क्यारना गुजरी गया उसका है दुनिया तो आलोक ना सागर मही कोई नावती तरसो नहीं और दुनिया तना दो रंग ना दोखा कदी दरसो नहीं सिता ने गोर जंगल मां हमें पुत्रों जानागा चै और कृष्ण ने भील ना बाने हमें पोते हनागा चै कलम दुरुजे कथा ना दीने हमें पोते हनागा चै कि सीधा भी बदनाम हुई इसलिए बजन करना है जिसको समाज में कुछ शुप करना है वो निर्भार रहे हैं मैं कल के वाक्य को फिर गाऊंगा पूछ तो हो हो वाना वागे से सारे भाजू किया है अग्धमा सानमा कथा करवाने कुछ तो लोग कही लोग का का मुझे कहे है छोड़ो बैकार की बातों को कहीं बीदर जाए एवाना और लोग लोग बोली को लोग जो कह रहे हैं उसको भी का गीत करने कितना हादर दिया लोग का का इसके अधिकार को कैसे छिना जाए उनका काम है छोड़ो कितार की पातों में कालवी बीदर जाए एवाना उसके जाए बीदर जाए लोग का का काम है तो बाप मूल तत्व को हम भूले ना सब हरीकता है जहां से शुब तत्व हम ले सकते हैं जहां से सत्य हम ग्राण कर सकते हैं वो शुब रामचरित है जो बोले सो हरीकता संत्वानी प्रस्तुत होती हो रामकता सुगम संगीत प्रस्तुत होता हो मेरे लिए रामकता है शास्तरी संगीत प्रस्तुत होता हो रामकत है कोई सुन्दर सात्विक भाव की बढ़ोती हो ऐसा नुरुत्य पेश होता है शिल्प होता हो चित्र हो हर बस्तु को हम नमन करते हैं पनुमान जी के चरणों में सब होता है मैं शरुवात में चुट गया यह ठाकुर जी की आरती करो वो नृत्य नहीं तो क्या है क्या है यह नृत्य नहीं यह नर्तन है हरीवर करशनदास मानिक बापा के शब्दे हरीवर सन्मुख नर्तन थी आरती के बारे में उसने कहा शत्शग क्रिशन दाटमानेक बाबा की आरती हरी अरवर सनमुख नरतंती शब्दाय मानेक दादा शतशग आरती भगवान के सामने नुर्टि करना अरवर सनमुख नरतंती तेदिन आसु भीनारे हरीना छोचनिया आरती नुर्टि है पूरा पांचे तक्वा उसमें नुत्य करता आयारती में पांचो तक्वा जो पंच महाभूत है प्रकृति के वो पांचो आरती में आज ही रोते हैं हमारा चित्रकुट में साइंकाली नारती पांच-छे दिन पहले हो रही थी माया भाई और बैटा था और ऐसे ही बात चली तुमें ने का यह आरती देखवा अन्मान जी की उते इसमें पांचो भूत नाज रहे यहां तो बोलना बात में शुरू किया एडवांस में चल्चाती है जल बिन उतरे नारती उसमें जलतत्व चाहिए पानी के बिन आरती नहीं उतरती जलतत्व आचमनी यानिकानी चपापानी जनमांतर गतानी चपानी ऐसा गर के आचमनी और चलना मृत आरती के बाद दिया जाता है यह जल तत्व है आरती आरती में डीप जोती यह अगनी तत्व है तेज तत्व बुजी हुई बत्तियों से नहीं करते शत शत अथवातों दश वर्तिका जिसको भी नहीं पत्रिका में को उसमामी जी कहे डस वाट बाड़ी आरती अगनी तत्व है जल तत्व है दियातों के मंदिरों में जिनों होने आरती देखी हैं और राम इसी परमपरा को मैं फिर जगत के सामने ला रहा हूँ वरना में सब करमकांड छुडवा रहा हूँ केवल आरती रखता हूँ आखीर में कि आरती गाई जाए और एक दो दीप कि आरती उतार ली जाए और वो मूल बात हमने शुरूर रखवाई कि दूप हो गूगल का दूप हो दूपी हो जे महाराज रुप दूप की एक गंध होती है वो पृत्वी तत्वा है एक गूगल पृत्वी तत्वा के संतान है किसी ब्रिक्स से गूगल उलू गूगल ने एक गंध है और अरिश्पै में कह रहा था कि देखो ये हमारी जो रीत है जो कुरानी जो कहो भगवान को वो आरती दे हैं जोत वाली फिर ऐसा करते हैं आरती भगवान को देते सब को ठीक है फिर पुजारी दूप यू ले वली वाटो वुदी दूप याम नखे दे वाटो पुछी बाव काई रह नहीं पुछी दूप याम आती दूप निकले यह पुछी दूप या थी आरती उतार पुछी दूप आपे दूप अंधेरे का प्रतीक है और आरती के दीप प्रकाश का प्रतीक है ठाकुर जी कहते हैं मुझे दूप भी कबूल है मुझे उजाला भी कबूल तुमारी पुराया भी मैं ले लूँगा और तुम्हारे सद्गून भी तुम मुझे दे दुआ अंधेरे का प्रतिक है दूप में प्रकाश नहीं होता अंधेरा एक दूप का मुर्ति का इतना कभी कभी दूप होता है कि मुर्ति कम दिख दे दिखने लगए आर्थी की जोती में मुर्ति बिलकुल साफने परमात्मा सब कुछ कुबूल करता है तो दूप इपृत्वी तत्व जल जल तत्व आर्थी का दिख इतेज तत्व छिती जल पावक गगन आकास शब्द शंक शंक से जो नाद निकलता है क्यों शंक फुका जा रहा है मैं दिरे दिरे बहुत सहज योजना के मुताबिक इस सब व्यास पिट के सामने फिर ये पुरा तनवस्तु पेश कर रहा है मेरे आने से शंक बजे ये कोई वीज़ई की उद्गोशना नहीं है मैं कोई उद्द में नहीं आ रहा है लेकिन ये शंक जो बजाया जाता है वो ये पुरानी अस्तित्व की उपस्थिती है शंक क्यों बजाया जा है हमको लड़ने जा रहे हैं ये आकाश तत्व की उपस्थिती है शब्द अनाहत नाद तो गगन शंक दीप तेज गंध पृत्वी जड जड तत्व पांचवा तत्व रहा वायू हमारे गाउं में फिर आप न देखी उग्यारती एक ऐसा कपड़ा रखते है यो उसको भेगा करके ये जो हिलाना जुमर नहीं होता है गरीब मंदिरों में पंक्खे नहीं होते हैं सामान मंदिरों में तो वहाँ जह किसी भी प्रकार के एक हवा का जोंका चले एक हवा का अविश्कार हो ये उसका एक प्रती है प्रमात्मा को हवा डाली जाए किसी निकिसी रूप में तो आरती यह हमारा प्राकृतिक नुरुत्ति है पर साहब फिर आरती में और बाजे बजे न तो ठीक है बजे लेकिन आरती के समय गंट नगाड़ा और माराज के आज में जो गंटड़ी है उस जो संगीत का जो परमात्मा अथवा तो परमात्मा के विचार के लोगों ने जो एक कमपोज किया है सब कि इससे अलावा कोई अंदर नहीं गंटड़ी और बद्दा साधनेवा मिलवाना पड़े और नगारू कोई मिलवे नहीं कि लाओ गण नगारू तक है थोड़ी थी नो मिलवाई क्यों नगारू मिलवू न पड़े गण्टडी कोई माराज आज सुधी मिल भी न थी और गामना लोको जे गण्ट वगाड़े काई मिल भी एक प्राकृतिक कंपोजिशन है एक कुद्रती संगीत की उपलब्दी है और फिर जो करें ये नुद्य नहीं तो क्या है साथ आरती उतारने वाला ये नुद्धिय ही तो है आँ हरे कृश्न मंदीर में आप जाओ इस कौन के मंदीर में आप जाओ तो जब आरती होती है और फिर जब हरे रामा तो आप देखिए, सब एक प्रकार के रिधम में डोलते हैं अरे क्रिष्णा आरे रामा, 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 आर करें आप अब गाते समय और बोलते समय तुमारे शरीर की सहज पहव बंगी माएं सहज उठती अदाए मुद्राए ये सब नुर्ट्य मुद्राए है मैं यहां बेटा बेटा हम फजडबं थें ना बोली शुकू कल वो काईलाज क्या लो बंबं बकडबं क्या करता अच्छा था हाँ ऐसे भी मापुरूस लोग बोलते हैं वो उनकी अदा है कि जरा भी कोई शरीर में हल चल नहीं वो भी एक अदा है उसको मैं नमन करता हूँ अवस्छा लगकी वक्ता की अपनी प्रस्टूती होती है मैं बोलो तो कभी ये हाथ उटेगा कभी कभी खबर नहीं अवस्छा आप कभी देखे कोई कोई आदमी अकेला टेलिफोन जो लेंड लाइन पर बात करता है हाँ पची तैटी तम्हें हाँ आँ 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 जो अई लो मुंबई माँ बैठो जो पची सीद्धा हाँ आँ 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 पची आँ कि अभाँ आँ क्वाँ आँ आँ आई आँ आँ दू करता है इसभी मुद्रा निर्ति के गज़ इसाहँ यह तो आपकी आँख भी समझ नहीं पाती है जब समझां न समझ बाकि मैं चार गंटे निर्ति के सिवा कर क्या रहा हूं मैं नाच तो रहा हूं साथ मैं तुमारा मन घगरी पे रहा हूँगी जैवे बाकी मैं इसी कपड़े में नाच रहा हूँ और कभी-कभी मैंने कहा भी है कि मैं अपने बस में नहीं हूँ अपने ही बस में नहीं हूँ लेकिन ये नुरुत्य है मेरा नुरुत्य है वस मैं नुरुत्य से मेरे ठाकुर को रिजा रहा हूँ और बुलेशा पंजाबी संत बुलिया जब इनका गुरु रुट गया और बुलिया को कहा कि मता आना मेरे पांस गुरु रुट गया तो विचारा बहुत रोया बुलेशा फिर किसी से पूजा कि मेरे गुरु को राजी करने का क्या उपाए बुले उसको नुरुत्य पसंद है उसके दरवार में कोई ने कोई ठुमका लगाता है तो बुलिया अपने गुरु को प्रसन करने के लिए नुरुत्य शिखा और सज़ड़ करके गुंगट लेकर के अपने गुरु के पास नुरुत्य करता है मर्यादा भंग नहो बिबत सता नहो लेकिन एक विद्या तो ये नृत्य नहीं तो क्या है शरीर से हम ननाचे लेकिन आत्मा नर्तका कोई भी साहितिकार कोई भी प्रस्तूत करता होगा या आदमी उसकी उसकी सहज अदाओ नृत्य नहीं तो और क्या है तो प्रमात्मा के आरती में पांचों महाबूत सम्मीली तो होते हैं तब आरती संपन्न होते है हरीवर सन्मुख नर्तंती कर्शंदास माने कहते हैं तो ये नृत्य है तो किसी भी बहाने हरही ये राम चरीत सब्सक्राइब प्रेम प्रेम प्रगत कर सकता है और दूसरा भगवान के छरित्र को रदई में उभरने से राम तो आरती है और आओ व्यक्ति के मन में प्रेम का उदै होता है और उसका प्रमान है पुलकावली भाव और नेत्रों में पानी आजाना ये प्रेम के लक्षा है मामगूने गावत उलत सरीना गद गद गीराँ नयन बैटीराँ इस गद अनमान जेनती के उसर पर अरिश बैवर ये सब साक्षी है बुद्धी के खैर खा लोग अनमान जी के सामने ये सब ये नृत्य हुआ ये हुआ और उसके बाद इनके आँखों में हमने प्रत्यक्ष आँसू देखे ये नृत्य नहीं तो क्या था ये प्रेम नहीं तो क्या था तो बाद इसराम चरत्मानस में प्रेम प्रगट करने के कहीं उपाई कहीं विधियां गुस्वामी जी ने दी है वो जिस जिन कोई करम नहीं रहता है मेरा नदी को करम नहीं होता कैना लोग को करम होता है नदी को कोई करम नहीं होता ये गंगा है इसलिए कभी ये स्मृति में पंक्ति आई तो वहां से शुरू करता हूँ कभी ये आई आगे पिछे हो जाएगा आप आप देखोगे तो लेकिन करम नहीं करम कांड में करम होता है प्रेम कांड में करम ब्रम नहीं होता सब करम ब्रम इधर उधर बजल जाते हैं प्रेम में कौन है तो ऐसी कुछ चर्चाएं हमारी मूल रूप में हो रही है देवताओं के महादेव ने ब्रमा को कहा कि प्रेम से प्रगुट हो जाएंगे और सभी ने प्रेम से प्रार्थना की और भगवान ने कहा कि मैं प्रगट होंगा और कल हमने कथा कि आखीर में भगवान राम के प्रगट का उत्सव मनाया संक्षेप में भाय प्रगट क्रिपाला दीन दयाला कौसल्या इतकारी अरेशित बहतारी मुनिमान पहारी अदभुत रूप पिचारी लोचन अभिरामा तनम स्वावा निज आईत भूज जारी उशन वानमान नयन विसाला सुभा सिंदु खरारी ब्रह्मांड निकाया निरमित माया रोम रोम प्रति मेध प्रति माम उल्रश्वरासी यह उपहासी सुनत धीरत हतित रेव प्रति उपय जाह जग ज्ञाना प्रभु मुष्वाना तरिक अभी इत्न जाना अही कथा सुनाई मातु पुजाई जेही प्रकार सुति प्रेव माता पुनी बोरी सोमती नो तजर वकातु यह जग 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 शुनी ना अग्नी प्रिया शीना यह सुप परमाण। शुनी बचन सुजाना, रूधन आना, ओ हिमालक सुखन गूपा, यह चरितर जिपावई, अरिपद पावई, तेन परद परद परूपा, अए प्रग्यक्रिपाना, दीन दयाला, कौसल्या इतनगावई, अरशित पावई, मुनिमन आवई, अद्भुत पूपावई, तो जिस महादेव ने कहा था, कि प्रेम से प्रभु प्रगट होंगे, और इस प्रेम के कारण, निज इच्छा, निरमित तनु, प्रभु प्रगट हुएं, जिसकी संक्षित, चर्चा कल हमने की, और बदाई भी, सबने, ऐसे, उत्सो मनाया, वो स्वामी जी कहते हैं कि, राम का प्रगट हुआ, राम का जनम जी तो हुआ, लेकिन कई कई माने भी एक पुत्र को जनम दिया, सुमित राजी ने दो पुत्रों को जनम दिया, चार पुत्रों की प्राप्ती से, अवद है, खबर नहीं कितना आनंद हुआ, कोई कह नहीं सकता, रामाय में लिखा है, कि एक महीना कैसे बीट गया, अवद बासियों को पता नहीं लगा, कि एक मास बीट गया, प्रभु के जनम के समय जो उत्सव हुआ, ये निरंतर एक महीने तक चला, लोगों का अनुगों ऐसा रहा कि मानों रात हुई ही नहीं, दिन ही दिन रहा, सुरत तो डुबा होगा, रात हुई होगी, जो प्रकृति का नियब है, लेकिन भाव जगत में, ब्रमानंद, अथवात और परमानंद, दोने के संगम से, दो शब्द वहाँ आए हैं, उस समय, ब्रमानंद और परमानंद के मिलन से, लोग ऐसी बाव दशा में डूबें, कि एक महीना कैसे मीता पता ही नहीं लगा, मानों सुर्यन आरायन, एक महीने के बाद अस्ता चलको गए, इस मरम को कोई नहीं जान पाए, और ये मैं हर वक्त कहता हूँ कि इसमें कोई आश्चरिय करने की जरूरत नहीं है, नव दिव सी राम कथा में, नव दिन कैसे पूरे हो जाते हैं, पता नहीं रहता है, तिन चार घंटे गाते गाते कैसे निकल जाते हैं, पता नहीं रहता है, तो साक्षात ब्रह्म जब प्रगट हुआ होगा, तब एक महीने तक ये बाद चली, अरे कृष्णा उतार में तो वैष्णवी परंपरा में ऐसा बताया गया, कि जो बगवान कृष्णा जन में थे, फिर एक साल तक चला, इसलिए आज भी वैष्णवी परंपरा में जनमा श्रमी आती है, तो छठी का उत्सव, मानों आज ही हो रहा है, इसी रूप में एक साल का उत्सव मनाया जाती है, ब्रह्मानंद और पर्मानंद में स्वाभाविक है, समय कैसे बीते पता नहीं रहता है, चार पुत्रों को पाकर अयोध्याका दन्य हुई है, पगवान शिवजी ये कथा कैलास पर से, पार्वति को सुनाते सुनाते बोले, एदेवी राम का जन्म हुआ, तब मैंने एक चोरी की। पार्वति ने कहां, महाराज किसी का जन्म होता है, तो लोग दान करते हैं, आपने उल्टा किया, लोग देते हैं, इदान हैं, कुछ न कुछ लोग समर्पन करते हैं निछावर करते हैं यह दान का प्रतिक यह वयभव का प्रतिक नहीं है तो अपने चौरी की बोले चौरी मनि किसी की चीज बस्तू ले नहीं ले तो राम का प्रागध रा हुद्ध्या में हुआ तब मुझे बाल राम के दर्शन करने थे इसलिए मुझे अयुद्या जाना था लेकिन आपको मैं बताऊं कि मैं राम दर्शन के लिए जा रहा हूं तो आप जिद करके मेरे साथ चलती और मैं नहीं चाहता था कि आप मेरे साथ चले क्योंकि गत जन्म में आप मेरे साथ कथा सुनने आई थी तो राम की लीला देखकर आपने शंका की कि राम रोते क्यों है और उसमें पूरी घटना आपकी मृत्यु तक हुई अब तो राम बालक के रुप में आए है तो बालक तो रोता ही है फिर आपको ले जाओं और आप संदे करे कि ये काहे का ब्रह्म है और फिर एक नई जंजट पैदा हो इसलिए मैंने आपको कहा नहीं आपने पूछा भी कि कहा जाते हो तो मैंने कहा मैं गया आभी आओंगा ऐसा कहकर निकल गया मूलबाप छिपाई मैंने इसे मैं अकसर विनोध में कहा करता हूँ कि आप गर से निकले और गर की पत्नी जो पूछे आपको कि आप कहा जा रहे हैं आप कहें कि नहीं दो तिन गंटे काम है इसलिए मैं जरा बाहर जा रहा हूँ और आप हुआते हैं तीन से छे में कोई चल्ची तरह कोई फिल्म देख लेते हैं इस प्रकार की चोरी लेकिन शिप जी कहते हैं मैं आपको कहे भी ना गया बताया नहीं गिरी जा ये मेरी चोरी है अब आपको मैं बता रही है क्योंकि अब आपकी बुद्धी दिरट है अपने जीवन की कमिया किसी योगी व्यक्ति को जब उसकी बुद्धी स्थीर हो जाए तब बता देना परिवार के सद अस्यो को भी यदि ये नहों पाएं तो कम से कम अपनी कोई श्रदेई व्यक्ति हो उनके सामने क्योंकि वो तो पीड है उसके पांस कुछ रखने में कभी गाटे का सौधा नहीं है उसको कहना जब उनकी किसी दिरधमती वालों को अपनी कमिया बताना ऐसा यहां संके संत लोगों ने तो अपनी कमियां को सारवबहम कर दिया था कि हम ऐसे हैं ऐसे हैं मोह सम कौन कुटी ने खलका मोह सम कौन कुटी ने खलका तुमसे काहर छिपी करुणानी दि तुमसे आप छिपी कर दानी तुम उर अंगर जाएं कौन उटी ने है का वो सम कौन उटी ने है नात द्वारा में, गुरु द्वारा में, हरी द्वारा में अपनी कमियों को जहां द्रढमती, अपने को समझने वाली कोई व्यक्ति मिले तो उसके चरणों की तीजोरी में, एक कुछ चीज रख देना ऐसा यहां संक्राइब पर एक बात तो पक्की है, कि जो कमियां हैं, वो कभीन कभी तो उजागर होगी ही क्योंकि अस्तित्व परदे में रहना नहीं चाहता है, खुल देता है आज कौन अख़बार में नाम तो याद नहीं रहा लेकिन अख़बार रोज सुबह में अख़बार देखता हूँ तो उसमें एक था, कि एक लड़के ने अपने बाप से पैसे मंगवाई, तो बाप ने पूछा, कि पैसा क्यूं, अभी तो कुछ समय पहले दिये थे, तो बेटरे ने कहा, बुक खरीदनी है, इसलिए तो मित्र ने कहा, फिर हुआ, कि ने ही, पकड़ा दया, क्यों, बापा ने बुक भेज़ दी, उसने बुक खरीदने के लिए पैसा, बहाना बुक, बुक खरीदनी ही पैसे चाहिये थे, किसे इधर उदर बोकर, बापने पूछा, तो बुक खरीदने के लिए पैसे तो बापने बूक ही भेज़ दे पैसे नहीं भेज़ पकड़ेगा पकड़ा गए शिव जी कहते हैं मैंने चोरी की कौन सी चोरी मैं और काग भुसुंडी मनुश के रूप में अयुद्या गए रामदर्शन के हेदु देखो साब रामदर्शन तो किसी भी योनी में हो सकता है लेकिन यहां तुलसिदाज जी ने एक बहुत पते की बात ये कही कि काग भुसुंडी जी कववा है शंकर महादेव है परमहोंस है लेकिन रामदर्शन के लिए मनुज रूप जाने ही नहीं तो मनुज रूप में राम का दर्शन मनुज रूप में जितना आसान है जितना देव रूप में भी आसान है क्योंकि वो मनुज रूप में आया है मनुज अबतार मनुज रूप में परमात्म आया है और शीव मनुश बन करके उसका दर्शन करने जाते हैं अथा आप जानते हैं जोतिसी का रुप बनाया शिवजी ने अपना नाम रखा शंकरदत शर्मा चेले का नाम रखा भुसुन्री दत शर्मा योजना बनाकर रहयोद्या गए चेले ने प्रचार शुरू किया लोग आते थे राजमारक पर उसको कहने लगा बाबा का पेर चुओ कभी बाहर नहीं आते हैं हिमालई से पहली बार तुमारे नगर का भग्य हैं कि बाबा बढ़ा रहे हैं बहुत त्रिका अलग गया हैं सरवक्य हैं सब कुछ बता देते हैं पेर चुओ ऐसे परचार शुरू किया और भगवान शंकर जो पूछे उसका साफ साफ बताने लगे लोगों का यकीन हुआ और बाद भवन राज भवन में गई तुमा कवसल्या ने निमंतरन दिया कि बाबा को मंदिर में ले आओ अब शिव जी की योजना ये थी कि इसी बहाने मुझे ठाकुर के दर्शन ये जोतिष विद्या के बहाने मुझे प्रतेक विद्या का अंतिमलक्ष होना चाहिए राम दर्शन संगीत विद्या हो गायन विद्या हो चित्र विद्या हो शिल्प विद्या हो नृत्य विद्या हो मा द्यम से राज भोवन में प्रवेश पाते हैं मा कवसल्या के लालन को अपने अंक में लेकर दर्शन करके धन्य होते हैं जोतिश के रूप में वो कुछ बविश्वानी भी कह देते हैं कि हे मा तेरा ये बेटा जब कुमार अवस्था में आएगा तब एक कुरुशी आएगा आपके नगरी में और तुम्हारे पुत्र के मांग करेगा आपको देना पड़ेगा और मात्मा ले जाएगा मा की आँख में आसु आ गए कि बाबा एक मात्मा मेरे पुत्र को ले जाएए ऐसा आप क्यो बताते है आपको यदि दक्षिना कम पड़ती है तो हम ज्यादा दे लेकिन कुछ अच्छा बताओ ना शीव जी ने कहा जो आथ में लिखा है वो बता रहा हूँ लेकिन पुरा सुन तो मा क्या एक मात्मा आएगा तुम्हारे बेटे की मांग करेगा रगुकुल की परंपरा के अनुसार आपको मना नहीं कर सकते देना पड़ेगा पर वो मात्मा तुम्हारे राम को ले जाएगा बाद में एक तुम्हारा राजकुमार एक बहुत सुन्दर कन्या से ब्याह करके लोटेगा ये पूरा सुन मां बहुत कुछ हो गई जहाँ बाद अब ठीक है आगे देखिए क्योंकि बेटे की शादी की कोई भी बात करें मां बहुत खुछ होती है बाद में सब चिलाती है लेकिन पहले ये मां की खुशी होती है मां एक बिलग बिलग आवस्तित मां मां है पीझे मेरे शुरुता ने दो दीन से माँ के बारे में कुछ कवीता लिखकर दिये हैं मैं बूल जाता ह। इसके परिश्रम को मैं वो करू जाता है माँ के बारे में हैं कुछ लोग यूँ ही खफा नहीं होते लोग यूही खफा नहीं होते आपकी भी खता रही होगी कुछ आपकी भी खता रही होगी हादसों से मुझे बचा लाई हादसों से मुझे बचा लाई वो किसी की दुआ रही होगी वो किसी की दुआ रही होगी खैरियत से कटे सफर मेरा लगता है आज मेरी मां निर्जला रही होगी मेरी पूरी यात्रा बिल्कुल बिना बिग्न पुरी हुई तो लगता है मेरी मांने निर्जला वरत किया होगा यह माँ की महिमा है माँ जो मुझस से रुठी है मैं उसे मना लूँगा माम को पिगलने में कितनी देर लगती है माम में बती है आमें लोग को बढ़े लगने ला माम अच कैसे पड़ आम माम जल्डी पिगलती नथी तो पूरा है ओ माँ जिसमें आको मौडू बराईजा तू मौड़े हमारो कभी काग लगे के मौड़े बोलू माँ क्या मने हाचे नानप हां भरे पच्छी मोट अपनी मजा अमने बदी कड़ भी लागे कागड़ा तो माँ पर कुछ बाते यहां लिखी गई माँ मैंने जिस वक्त माँ के चरणों में किया सजदा आस्मानों से भी उचा मेरा सीर लगता है सक्त राहो में भी आसान सफर लगता है यह मेरी माँ की दुआओं का शायद मनोवर्राना हो सकते है शायद उसके तो माँ अखिर माँ है जब विश्वा शिवजी ने कहा कि मात्मा तुमारे बेटे को ले जाएगा फिर ब्या कर आएगा तो माँ बहुत खोश हो रहा और रक्षिना दी और वगवान शंकर तो राम का पूरा भविश्व बताने लगे तो ब्या के बाद तो वनवास की कता आएगी और अयुद्याकान का भविश्व बताने लगे ही संत लोग फरमाते हैं गोध में खेलते हुए राम ने बाबा शंकर की दाढ़ी खीची की खबरदार आगे बोले तो वरना वनवास की बाद संते मेरी माँ अभी से रोना शुरू कर देगी तो भगवान शंकर ने जोतिस विद्या का ये प्रकरण वहां रोक दिया ऐसा तुलसी दर्शन में लिखा है बूढो बढो प्रमानिक ग्रामन संकरे नाम सुखायो आगरी एकार अवद आजू आगरी एकार अवद आजू आगरी एकार बहाना बना करके शीव अयोध्या में राम दर्शन करके फिर कैलास लोटते हैं परवती ने पूझा की कहां गए थे आप अब बता दिया तो बोले मुझे नहीं ले जाते आप मुझे ले जाते तो बोले आपको ले जाने में मुझे चिंता हुई कि पहली बार आप गलत अर्थ कर गई तो परवती ने कहा कि ठीक है मुझे नह ले गए कोई बात ने लेकिन मैं नहीं जा सकती अब यहां बैठो आप गर संबालो मैं जाती हूँ अयुद्या और हमारे संत लोग कहते हैं परवती ने खिलोने बेचने वाली का रूप लिया और राम दर्शन के लिए अयुद्या आकर राम को भरत को लक्षमन को शत्रुगन को इनके स्वभाव के परसंग भी संत लोग गाते हैं दिन बितने लगे अयुद्या में दिन दुना रात चौगुना उत्सा बढ़ रहा है चारों भाईयों के एक के बाद एक मंगल संसकार होते चले जो ने मानस्वर हमारी पूरवी इस भ्यता में होता है बोश्वामी जी कहते हैं नाम करन संसक का समय आया दशरत जी ने ग्यान गुरुदेव को बुलाया पूजा की प्रार्थना की की बाबा आपकी क्रिपा से मुझे चार पुत्र बुड़ापे में प्राप्त हुए हैं आप रदई से विचार करके आपके अंता करन में जो नाम उठें मेरे चारों राजकुमारों का नाम रख दिया जाए और गुरु नाम करन करने के लिए आते हैं उत्सव मनाया गया और गोश्वामी जी ने इस पूरे प्रकरन को अपने ढंक से चौपा यो में रखा गोश्वामी जी लिए लिए नाम करन कर अवसर जानी नाम करन कर अवसर जानी नाम करन कर अवसर जानी पठ ये मुनि ज्यानी भूब बोली नाम कर अवसर जानी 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 जा तो आपने सिंदू सुख्रासी शीखर दे तेलु कस्वाँ सुख्रा दापस्वाँ कर दो सो्सुरार कि नहींघ कि अखियो अे अदो बना कि नितक है कि आफियो कि उखियो भीश्व कर दो क्यो rust बिश्व भरने पोशन कर जोई ना करें ना करत्थ हस्गोई तुपार जाके सुमिरने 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 लची बने नाम पुदा धरेवु नाम गूरु इदय विचारी दरेवु नाम गूरु निदय विचारी बेदकर्थाई तबसुतचारी जो आनन्दे सिंधु सुखराशी द्रये शिकरते द्रये दोकसुपाशी सो सुखराशी द्रये चारो राजकुमारों का नामकरण के आ जा रहा है मा कवसल्या के गोद में अंक में सावरा राजकुमार साक्षाथ श्रीहरी बरंब बालक बन करके खेल रहा है बशिष्ट जी ने राजन को कहा कि राजन ए बालक आनंद का समुद्ध रहे सुख की राशी है त्रिलोक में उसकी उपस्थिती रहती है निरंतर ये बालक का नाम दुनिया को विराम विश्राम और विराम दे सके आराम दे सके इसलिए मैं इस बालक का नाम राम रखने जा रहा हूं और भगवान और शिष्ट जी ने कौसल्या के पुत्र का नाम राम रखा और पूरी अयोध्या ने इस राम नाम को बधाई के साथ जाई गोश के साथ इस पावन नाम को इस आदी अनाभी नाम को इस महा मंत्र को पूरी अयोध्या ने स्विकार के समझ में नहीं आ रहा है कि ये नाम करण संसकार था कि मंत्र दिक्षा संसकार था लगता है तो एक विधी जैसे हमारे परिवारों में एक के बाद एक विधियां होती है बच्चा पैदा होता है उसके बाद लेकिन राम का था तो उसकी मैंने कल्बी का कि इसका अंदाज भी लगए है उसकी आवाद भी लगए है उसकी अदाएं भी लगए नाम रखते हुए वशिष्ट जी ने राम महा मंत्र की सार्व भौम उद्गोशना की सौ सुखधाम राम असनामा अखिललो कदायक विश्रामा इसका नाम मंत्र बनकर पूरे विश्व को विश्राम प्रदान करेगा उसका नाम मैं राम रखता हुए पर एक बात और कहके मैं आगे बुड़ूँ कि दश्रत जी के घर पैदा हुआ इबालक राम और वशिष्ट जी ने उसका नाम राम रखा तब से ही राम नाम दर्ती पर नहीं दर्ती पर तो राम नाम आदी अनादी काड़ से है कभीर साब को कहना पड़ा नाम अनंत रहत है जग में दूजा तत्वन कोई के लोग मानते कि दश्रत के बेटे के नाम जो राम है वो दश्रत और उसी समय नहीं दश्रत के पुत्र ही राम है तो भिगवान शंकर तो आदी है नादी है वो किस राम का नाम जबते थे हो तक्म कों था राम अनन्त है उस का नाम अनन्त है बाप इस महा मंत्र है लोग बहुत प्रसन्न हुए इस विश्राम दायक मंत्र प्राप्त करके राम के समान वर्ण, राम के समान स्वभाव, राम के समान ही रूप कई-कई पुत्र के वो देखकर वशिष्ट जी बोले, दूसरे पुत्र का नाम बिष्व भरन पोसन कर जोई, बिष्व भरन पोसन कर जोई, ता करें, भरत अस्वोई, ता करें, महराज, भगवन, यह बालग जो कई-कई के अंग तुमें है, उसका नाम मैं ऐसा रख रहा हूं कि जिसके नाम के सुमिरन से विश्व का भरन पोसन होगा, यह नाम सब का पोशक होगा, शोशक नहीं होगा, कहिए प्रभू, यह पूरे काईरात को, पूरे स्थित्व को, पूरे संसार को, अपने प्रेम और त्याग से भर देगा, इसलिए मैं उसका नाम भरत रख रहा हूं, व्यक्ति का जीवन, त्याग और प्रेम के बीना पूर्ण नहीं होता, यह नियम है, नारत जी भक्ति सुत्र लिखते हैं, तो दूसरा ही सुत्र नारत का, जो भक्ति सुत्र, 84 जो 84 भक्ति सुत्र है, इनमें मैं न भूलता हूं तो दूसरा ही सुत्र है, कि भक्ति क्या है, तो नारत जी कहते हैं, परम प्रेम रूपा, भक्ति मानी परम प्रेम, बरत क्या है, वो ही प्रेम की मूर्थी है, और फिर नारत जी का एक सुत्र आता है, नारत भक्ति सुत्र में, तद लब्धवाप, पुमान, सिद्धो भवती, अम्रितो भवती, तुरुपतो भवती, कि तीन बात, नारत, जब ये प्रेम आ जाएगा, तो आदमी भर जाएगा, नारत कहते हैं, सिद्धो भवती, प्रेम जब जीवन में आता है, तो आदमी सिद्ध हो जाता है, आदमी तिर्प्त हो जाता है, और आदमी अम्रुत तत्व को प्राप्त कर लेता है, नारत के मन में बक्ति की व्याख्या प्रेम है, जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं, तो अस्मिन प्रेम प्रम प्रेम रूपा ऐसा सुत्र है दूसरा ही सुत्र है और प्रेम तत्व ऐसा है बाप की हमें भर देता है तुरुप्त कर देता है अम्रीत प्रदान करता है और सिद्ध कर देता है सिद्ध होना मानी क्या ठाकुर रामकृष्ण परमा का करते थे कि चावल जब पक जाता है तो ठाकुर कहते है सिद्ध हो गया जिस घटना से जहां तक जाना चाहिए वहां तक पहुंचना उसी का नाम है सिद्ध होना एक बीज बिक्ष बन जाए और कई दूसरे बीजों को पैला कर दे वो उनकी सिद्धता है एक अच्छा गायक गाता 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 पुर्णता की और जाता जाता एक अच्छी भैरवी गादे वो सिद्ध भवती जाते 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 आखीर सुत्र तक पहुंचना हम जो होने के लिए यहां आये हैं वो जब हम बन जाते हैं सिद्धो भवती लेकिन ये प्रेम से हुआ जाता है त्रप्तो भवती अम्रितो भवती ऐसे सुत्रा है नारत के प्रेम के बारे बरत प्रेम मूर्ती होने के नाते सब को त्रिप्त कर देगा भर देगा इसलिए मैं इसका नाम भरत रखता है पुरी सबा ने भरत नाम को प्रेम से कुबल किया जाके सुमीरन देविखुवासा नाम सद्रुहन बेद प्रकाज नाम अब सुमीत्रा के दो पुत्र लक्षमन शत्रुखन जिसका नाम करन होने वाला है ऐसे मैंना जाता है कि शत्रुखन सबसे छोटा है लेकि नाम करन की विदी में तीसरे स्थान पर उसका नाम रखा गया है उस्मामी जी कहते है राजन ये बालक का नाम सिमरने से दुश्मनी नश्ट हो जाएगी शत्रु की शत्रुटा का नाश होगा वैरी का वैर समाप्त हो जाएगा इसलिए मैं उसको शत्रुखन करूँगा पूरी सबा ने इस नाम को भी इतने आदर और प्रेम के साथ शिकार कर लिया इसका नाम शत्रुखन लक्षमन जी का नाम आखीर में रखा हम जानते हैं गणित के नियम को जो भांगते ही, काटते आखीरी जो अंक रहता है उसको हम शेष कहते हैं और शेष को फिर कोई काट नहीं सकता वो आखीर में जो आए हैं वो शेष लक्षमण जी शेष नाराएन के अवतार है जैसे संतों ने बताए शेष नारायन के आउतार तो है लेकिन ये अर्थ कहीं संतों से मैंने सुना हुआ शेष सदेव आखिर में होता है इसलिए लक्षमन का नाम भी आखिर में रखा लच्छ नगाम सुराक्रियर सकल जगर आखिर मुर्वर्वर्ष में रखिर में होता है सभी शुब लक्षन का धाम राम का बहुत प्रिय पूरे जगत का आधार पस शिष्ट जी कहते हैं इस बालक का नाम मैं लक्षमन रखता हूँ ये बड़ा उदार बालक है पूरी सबान लक्षमन जी के नाम की उद्गोशना को भी बहुत प्यार से खूल के धरे बुनाम गुरुप जी बड़े प्यारी बेद तद्वर प्रिप तवसुत जाओ चारों पुत्रों का नाम रखा और वशिष्ट जीने का राजन ये तुमारे पुत्र तो है ही लेकिन स्थूल रूप में पुत्र है सुक्ष्म रूप में ये चार वेदों के सुत्र है वेदों के तत्व है गुरुदेव ने नाम करण संस्कार किया हमारी पद्धती ये रही कि गुरुजन नाम करण करते थे पगवान कृष्ण का नाम करण करने के लिए गरगाचारिय जी पजा रहे थे जिसने गोष्ट में प्रभु का नाम करण संस्कार की बीदी की तो गुरुजनों को पास हम नाम करण करवाते हैं अक्सन जिससे भी करवाएं और जो नाम किसी बच्चे का रखे लेकिन वो उसको समझ करके रखे तक इस नाम के प्रताब से भी वो अपने को उन्नत कर सके उसको विक्सित कर सके तो नाम की बड़ी महिमा है और मेरी व्यास पीट हर वक्त तो बोली है जैसे मैंने आज का कि वशिष्ट जी ने नाम करण को बहाना है राम महा मंतर को सार्व भाउम कर दिया एक मंतर दिक्षा कर दी लेकिन कोई गुरु मंतर दिक्षा देता है तो मंतर जपने की कुछ विधी भी बताता यहां तीन विधी बताए कि राम नाम जो महा मंतर है कोई जपे तो उसको पहली विधी ये है भरत राम नाम जपने वाला दूसरों को भरे दूसरों को पोशे राम नाम जैसा एक महा मंत्र लेकर किसी का शोशन न करे ये एक महत्वती सूचना है हम राम नाम लेते हो जो भी नाम लेकिन हम से किसी का शोशन न हो वो द्यान में रखते है तो वरत का नाम एक प्रकार का वृत है हरी नाम लेने वालों के लिए कि हम सब को भरेंगे किसी का शोशन ने करेंगे दूसरा हरी नाम लेने वालों के लिए दूसरा वृत है हम किसी के प्रती शत्रूता नहीं रखेंगे सामने वाला दुश्मनी रखे रखे ये उनकी उनके करम लिकिन हे हरी में हरी नाम जबता हूँ मेरे मन में कभी भी किसी के प्रती द्वेश और दुश्मनी पैदा न हो इसलिए दूसरा वरत है किसी के प्रती दुरुभाव न रखना हरी नाम लेने वालों को तीसरा वरत है परमात्मा का नाम लेने वाला थोड़ा पर्मात्मा का काम भी करे पर्मात्मा का काम करना मानी सबका आधार बने लक्षमन तो पूरी दुनिया के आधार बने शेश नारायन के रूप में क्योंकि उनकी फना पर पृत्वी है इसलिए आधार हम सबका आधार नबन पाएं लेकिन हमारी आवकात के अनुसार जिन जिन लोगों को हम खड़ा कर सके आधार बने कुछ न कुछ उसकी सेवा करके हम उसको उसको प्रोसाहित करें कोई तेजस्वी विद्यारती को हम फीस भर दे कोई गरीबों को विज़त के साथ कुछ ऐसा प्रदान किया जाए कि वो समाद में खड़ा हो जाए कोई मरीज की ऐसी चिकित्सा करवाई जाए कि वो फिर अपना अरोग्यलाव प्राप्त करें तो हरी नाम जपने वालों को चाहिए राम नाम के साथ थोड़ा राम का काम भी करें यह ज़रूरी है अकेले काम ना करो और राम राम रखते रहो तो भी राम नाम कभी फैल नहीं जाएगा लेकिन दुखन अलाब होगा जब हम काम करेंगे दुसरों के लिए राम नाम जबते जबते काम करें तो मेरे भाई बेहन हमारे गुजराती में बिल्कुल सीधी साधी पंगती है वैसे कोई कविता नहीं किर्टन के रूप में करता जाजो घरना काम और लेता जाजो हरी नूना राम नाम रटते रटते कम से कम घर का काम भी करो पड़ोशी का काम करो पिस्तार करो सामाजिक खित्र में जाओ अत्वा तो सामाजिक काम जिसको करना है वो भी बिना राम नाम करेगा तो सामाजिक खित्र में उसको एहंकार आजाएगा गांधी बापु की सामाजिक सेवा विश्व में सफल रही इसका एक मात्र कारण है बुनियाद में हरी नाम था, राम नाम था, प्रार्थना थी कभी प्रार्थना चुके नहीं थी कभी रगुपति राग हो, राजा राम का किर्तन नहुआ हो सुबह शाम ऐसा कभी नहीं हुआ प्रभू के नाम के साथ समाज का काम अठ्वा तो समाज का काम करने वाला राम नाम नचुके राम नाम माने हरी नाम जो नाम आपके मौच तो ये नाम करण समस्कार का ये छोटा सा प्रसंग राम चरित्मानस का मुझे लगता है हमें अध्याद्मिक प्रेणा देता है तो चारों भाईों का नाम इस रूप में रखा और कहा ये चारों वेदों के महत्व के सुत्र है उसके बाद तो राम जी की लीला आगे बढ़ती है चारों भाई कुमार वस्था में आते हैं और फिर उसको यगनो पवीत समस्कार किया गया और हमारे यहां यगनो पवीत समस्कार के बाद गुरु ग्रिह भेजे जाते हैं बच्चों को गुरु कुल में और वहां गुरु से वो शिक्षा दिक्षा प्राप्त राम ब्रह्म है अवस्थ फिर भी मानव रूप में आये हैं तो जगत को बताया कि मैं ब्रह्म हूं तो भी गुरु के आश्रम में जा रहा हूं तुलसी को लिखना पड़ा गुरु ग्रिह गाए पधन रा घुराई गुरु ग्रिह गाए पधन रा घुराई अल्म काल विद्यापाई जाकी सहर्ण वस्थ बिचाए जाकी सहर्ण वस्थ बिचाए सोहरी बड़े है गुद्बाई सोहरी बड़े है गुद्बाई जिसके श्वास श्वास की प्रक्रिया में चारों वेद रहते हैं ऐसे परमात्मा को क्या पढ़ना लेकिन विश्व को एक मिसाल देनी थी कि मैं ब्रह्म हूँ तो भी किसी गुरू के पास जाकर दिक्षा प्राप्त करता हूँ अल्पकाल में राम लखन बरत शत्रुकन चारों भाईयों ने शिक्षा दिक्षा प्राप्त कि लोटे राजभवन अब गुरू से जो विद्या प्राप्त की थी वो जीवन में उतारने लगे जैसी कि उपनिशद पढ़ाया था गुरू ने मात्रु देवो भवव पित्रु देवो भव आचारी वगेरा वगेरा तो राम जो सुत्र शिक कर आये थे जो विद्या प्राप्त कर आये थे उस विद्या जीवन में उतार रहा है जो स्वामी जी ने पिल्कुल उपनिशत का करम निर्वहन करते हुए लिख दिया प्रात काल उठी के लगुमाथा प्रात काल उठी के लगुमाथा सुभब पगवान पहले मा को प्रणाम करते हैं फिर पिताजी को प्रणाम करते हैं और फिर जो सर्वच स्थान माना गया गुरुदेव को प्रणाम करते हैं उपनिशक के सुत्र का संदर रुप से निर्वहन करते हैं मैं भी प्रारतना करके आगे बेढ़ूं बच्चों को युवानों को चाहिए यह भारत है हमारी पुर्वी यह सभ्यता है बड़ी गहरी जड़े हैं हमारी बुजर्गों को माता पिता को गर में जो जिष्ट हो उनको सुभः शाम प्रणाम करो चलो प्रणाम करन में संकोच होता हो तो कम से कम मेरे घर में मेरी माँ देवता है ऐसा रिदई की आस्था के साथ मानो मात्रु देवो भवत बाप को मेरे घर में एक देवता है फिर ये बाप का कर्तव बे हैं कि देवता बनकर दिखा दे, ये उनका कर्तव बे है, लेकिन हम अपनी शर्धा से मानें, कि मेरा बाप देव है, मेरा गुरु देव है, इराम कर रहे हैं, अपने उम्र के बालकों के साथ बगवान गेंद से खेलते हैं, ये बगवान ने बच् गैन से खिलने बगवान गैन से खिलते हैं। सर्जु के तर्द पर जाते हैं राजकुमारों के संग और समवयस्कों के सांथ बगवान खिलते हैं। बच्चों को खिलने देना चाहिए। आज की शिक्षा इतनी बोज बनी है कि बच्चे बेचारे खेल नहीं पाते हैं स्कूल में इतना फिर होमवर्क फिर ट्यूशन का बिलग-बिलग सब्जेक का सब्जेक का टिचर आ जाता है खेलना तो गया बिलकुल राम खेलते हैं थोड़ा बच्चों को अवकाश दो बच्चों को स्कूल आजकल अच्छी नहीं लगती इसका पूरा प्रमान हमने मैं भी स्कूल में काम करता था तो मुझे पता है कि जब बच्चे स्कूल में जाते हैं तब उसकी गती देखिएगा और पांच बजे जब स्कूल पूरी होती हैं लोटते हैं तब उसकी गती मानो एक बेडियों से मुक्त हुआ है बच्चा और भागा जा रहा है हमारे गुजरात में एक शिक्षन की चर्चा चल रही है भार विनान भनतर बच्चों को भार न लगे बोज न लगे बाप बच्चे थुड़ा खेले इसको अपनी मौज में थुड़ा रहने दो कई लोग मेरे पांच माता है खास करके आती है मेरा बच्चा बहुत शरारती है बहुत तुफानी है तो यह तुफानी नहीं तो नान पढ़ती है ना तर बुद्ध बनावी दिवोस है उसको उसको शरारत करने दे यह बच्चा है वो नाचेगा गाएगा यह जरूरी है उस पर पाबंदिया न डाले प्रेम से उसको थोड़ी निज़ता प्रदान की जाएं जो राम जी को मिली ऐसे प्रभू सुन्दर अध्यात्मी की लीला कर रहे हैं अध्या में अब गुस्मामी जी कहते हैं यह सब्रेट चरित कहा में गाई यह सब्रेट चरित कहा में गाई आगी लीकता सुन्दमन आई वो स्वामी जी कहते हैं यह सब्रेट चरित रतों में ने आपको सुनाया गाई करके अब आगे की कथा सुनो संतों ने बताया कि राम कथा में चार लिला एं एक तो बालकांड में इबगवान की बाल लिला फिर जनकपूर जाएंगे तो वहां श्रिंगार लिला अत्वा विवाह लिला रहो फिर वनवास होगा राम जी का तो चित्रकुप में विहार लिला सियरगवीर विहार और आखिर में अंत लंका कान में संगहार लिला परमात्म की चार प्रकार की लिला कोई कोई संद पाँच लिला भी कहते है जो हो तो भगवान की ये सुन्दर लिला चलती है और अब एक दिन विश्वा मितर जी आते हैं यगनरक्षा के लिए राम की मांग करते हैं शुरू में दश्रध जी मना करते हैं लेकिन फिर वशिष्ट जी के कहने से वो राम दे देते हैं और राम लक्षमन को लेकर वशिष्ट जी एक बहुत पुर्व योजीत योजना को पूरा करने का श्री गनेश करते हैं ये कथा सब उसके बाद आ रही हैं उसकी चर्चा मेरी व्यास पेट कल करेगी आज इसी कथा को यहां रखते हुए कल उसको आगे बढ़ाऊंगा मूल सुत्र को पकड़ते हुए लेकिन आज यहां से आप उठे जाएं इससे पहले कुछ मिनिटों के लिए दो पांच मिनिट के लिए भगवन नाम का आश्रे करें अरे रामारा मारा सितारा रामारा अरे रामारा सितारा रामारा अरे रामारा सितारा अरे राम आराम आराम सिता राम राम आराम अरे राम आराम आराम अरे राम आराम आराम सिता राम आराम आखिया ए हर रहे रहां रहां। थाल बार नाम्राम स्थार आम्राम राम्राम हुँआ शीजर भार आरे रामा रामा राम सिताराम रामा Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rāma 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 Hare, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Tomorrow प्रिश्कां, हरे हरे आरे राम आरे राम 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 परतनाया संकत कर नाम प्राराव मकल शीदा सायधा रामकल शीदा सयधा आज की कथा विराम ले रही है कल सुबह साड़े नुब बजे फिर भगवच चर्चा भाव से राम जंद्र भगवान प्रिया हो माल कृष्म भगवान प्रिया हो सदे गुरू भगवान प्रिया हो नम्हा आर्वति पत्ये आराल महारे प्रिया हो नुब भगवान प्रिया हो सदात्तारत रूत प्रिया हो नम्हा आत्र प्रिया हो नम्हा आर्व से निए रवार्पली ठीदिराप्री आपती निए वक्ती आपनि निए जाँ निए दिलापी तुनार्थका लिए आपती अन्याथ अन्याथ पर दोग आपके शर्ड़ीन की है बन्मह परमियोचा विष्यागवन तैसिकी दिये वर्ण। भविनाम अभिषेक प्रसंगा पुरिवित्वत्व राजरशवन। उद्वादिं कर विरह विषाथ नईसिराम रशिविष्य। इसकी दिये विष्य। विष्य। बादमी की ठंगी रहन बख्मार केको नहीं सब्सक्राइब चिवाग बत्ना गर्द कुमर्ण करका करने प्रेवाद करिम पप्रिया सब्सक्राइब करके जाँ तरुप्राइब तुमिलकु पढ़ी बहुर्द संग्याइब लेग बागुका अवत्पुद बातुद्धानी सोलपादी सुप्रकार तुम अव्याग बने गरी बेरा पजी सर्मी बार्दी सेछश्याप्री दुप्रिय। तरुप्रस्ति रईचंदर्ब पावलकाईब जीद मैत्री कुल्टेगाईब प्रिक भुपांच वच्छी के तवास्टा रंप्य सकर्च वोगे तुशियनों को देश रमोगा इपकारी ही जिन्दे नलोशन्वत बहुरिबत्वा इंशान इपसान असकों जरमाई चुपार देखे जिन्देश शकर्च इनाया सिताकारपन इन्दे उत्यार समो ह्टिन हुम्भी बुक्तिया जिन्दू उत्वारिगतं समろिपत्व अधिला मरा्ण के लेश रोगए रपनाराग्सpel्च पार्ति विलंत शक्ति इनिवा इन थे क्रुपार इह थांग्झादु पर्पीत लंकै करूंगता तैर प्रवर्शन वास बर्णन पर्शासरण वानु वानु जी जित कभिपति कीचपः द्धाय स्टीत आगोज काद विसुगाई इवर्पवे शक्तिन देवा तर्पिन पहों प्राव सच शवक्ता समय सुमारा नार भरें प्रवर्व लंकातं प्रवेश्टिति प्रिस्टिति पैजियर्ण गनुजारि रावनी पोर्ण पुदैना प्रवर्वर्वर्व आहेत् šव्नार बुयार् वेएं कीकशवस्टि इवर्वा संदियार भर्मु यावल्वे, तरह तर्पिन कीश वानी। जानी पक्तितिति पैजियर्य इजार में पलावनी पिक जैजियर्ण थेतुबान प्रवेश्टिति प्रिक्ता समय पिक्ताばद प्रवान जुद्धा नगर्मा प्रवान समरवध्मां रावन बर्वन जोदर सोपाराई भी संदु असोग चीतार भुपत निलनगोदी चुरन जुदिपस्ति गरवध्मां प्रवध्मा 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 प् आओ आद माहिस कि लगने वास कि माय दिया, सेहा घिकारी क Squass आति जर्म्मा उनितिकनु इनाद आर्दी करों आर्दी करों भिनार्दी शार्दी शुशंकाई चेश्यों आहें, वरनी पावान सुते, पिर्दी, आदी श्री, आदी श्री. को जाल जस्क टेश्एंपर श्री, तक बर्दान को दिसे, को जी हैं में, निन न मेंकरतेंक, जाल यां से संद्मक्रत कि, हडी श्री, आदी श्री, क्यार आदी श्री, क्याम allत-च्रॉत्त में, आदी श्री, वरना आके संतत पंपो हाली, मरभरे संभार, पूरिदे ज्यान, ज्यास्त वालिल्लाइ बर्दो पाली आके सोगी तरुर के अधि, आरती वायद नुद्ध, तर्मिका अधार नी, पिश्यास्थीरी, सुनाद सिताव, मुद्धि वाधी की ऋन्यान, ज्यास्थीरीआ ज्यास्थीरी, मुद्धि वाधिन, तर्मिकाव, मुद्धि पंपो की आहे दिशी रामा एंदी रामा एंदी रामा एंदी ओामा एंदी आहे वामा एंदी पेंदी कमा मां पामा एंदी झाल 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 झाल